तो दोस्तों कैसे हो यार, होप सब बढ़िया होंगे। आज करने वाले लेक्चर नंबर 43 और 43 में क्या करने वाले तुमको ऑलरेडी पता लग चुका है, टाइटल एंड थंबनेल से है ना, तो वही कंटिन्यू करेंगे। और बेसिकली हमने लेक्चर नंबर जो 40 में किया था ना, 41 में किया था और 42 में किया था, उसी को कंटिन्यू करेंगे। कैसे कैसे हमने प्रॉब्लम देखी थी callback hell की, है ना, मतलब कॉल बैक फंक्शन की कुछ प्रॉब्लम देखी थी, लाइक callback hell क्या होता है ना, inversion of control क्या होता है। फिर हमने उसको सोल्व किया था किसके थ्रू, प्रोमिस के थ्रू, है ना। फिर हमने देखा था प्रॉमिस में भी क्या हुआ था, तुम्हारा एक प्रॉमिस हेल करके क्रिएट हुआ था। फिर हमने वो प्रॉमिस हेल किसके थ्रू सोल्व किया था, एक डॉट देन लगा के, है ना, जब हम कंज्यूम करते हैं प्रॉमिस को तो हमने उसके थ्रू, और अगर मैं तुम्हें एक मोर स्पेसिफिक बोलूँ, हमने promise chaining का यूज़ करके उसको सोल्व किया था। सही है दोस्त। आज हम उसका ही एक और सिंटैक्टिकल शुगर देखेंगे, ठीक है, जिसका नाम है async await, वो भी एक सिंटैक्टिकल शुगर है। और अगर मैं तुमसे बोलूँ ये जो तुम्हारा प्रॉमिस होता है, आ, क्या बोलते हैं उसे, async await होता है, ठीक है, ये क्या होता है, सब क्या होता है, एक कॉल बैक फंक्शन ही होता है, ठीक है। अंडर द हुड ये कॉल बैक फंक्शन की तरह ही काम कर रहे होते हैं, कुछ ऐसी नई चीज़ नहीं है, कुछ ऐसी नहीं है, जस्ट एक कॉल बैक फंक्शन के ऊपर रैपर है कि हाँ तुम्हें लिखने में आसान बना दिया गया है कि हाँ तुम देखो ऐसे ऐसे समझ सकते हो ये चीज़ है, अंडर द हुड वही है। लेकिन हाँ प्रॉब्लम भी सोल्व हुई उनसे, जैसे कि inversion of control हमने प्रीवियस लेक्चर लेक्चर नंबर 42 में देखा था कि हाँ कैसे हमारी inversion of control की प्रॉब्लम सोल्व हो गई है, जो कि बहुत मेजर प्रॉब्लम थी। काफ़ी अच्छा लगा था हमें वो करके ना, <laughs> सारी चीज़ें हमें समझ में आई थी अच्छे से कि हाँ यार ऐसे ऐसे हो रहा था कॉल बैक फंक्शन में, है ना। अब ये सारी दिक्कतें हमारी यहाँ पे क्लियर हो गई, ठीक है। चलो जी एक बार ना छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं ना, क्या क्या हमने पढ़ा था, क्या क्या नहीं पढ़ा था पिछले दो तीन लेक्चरों में। सही है, ये लेक्चर नंबर हमारा 40 था। यहाँ पे देखो हमने कैसे करके चीज़ें क्रिएट की थी। ये मतलब हमने एक फूड ऑर्डरिंग ऐप बनाया था काइंड, है ना, कि हाँ हम उस पर सर्च फूड कर रहे हैं। सर्च फूड करने के बाद क्या आ रहा है, हमारे पास पूरी लिस्ट आ रही है, हम उस में पर्टिकुलर चीज़ सेलेक्ट कर रहे हैं। सेलेक्ट करने के बाद हमारा एक ऑर्डर क्रिएट हो रहा है ना, ऑर्डर पे क्लिक करके ऑर्डर क्रिएट हो रहा है। ऑर्डर क्रिएट होने के बाद फिर हम पेमेंट कर रहे हैं। तो हमने पूरा का पूरा प्रोसीजर क्रिएट किया था, ये हमारा था ना, search food, order food, payment करके हमने सारी चीज़ें क्रिएट की थी। यहाँ पे एक हमारा callback hell बन रहा था, सही है। फिर हमने इसको सोल्व किया था, अभी आगे देखेंगे वाली चीज़ भी, ठीक है। लेकिन inversion of control की जो मेन inversion of control जो हमारी मेन प्रॉब्लम थी कॉल बैक फंक्शन की, वो यही थी कि अगर मैं इसको दो बार कॉल करूँ तो तुम्हारा <laughs> दो बार ऑर्डर हो जाएगा। मतलब सिंपल सी चीज़, अगर मैं छोटी सी बात बोलूँ कि यार ये है कि तुमने ना अपना कंट्रोल किसी और के हाथ में दे दिया कि भाई साहब तुम यूज़ कर सकते हो, तुम इसको मैनिपुलेट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, है ना। तो हमें वो चीज़ नहीं करनी थी, वो चीज़ नहीं करानी थी। तो हमें क्या करना था, हम ही हैं राजा, हम ही इनको सबको चलाएंगे कैसे ना कैसे करके, ठीक है। तो वो चीज़ हमें सोल्यूशन किसने दिया, वो सोल्यूशन दिया हमें प्रॉमिस ने, ठीक है। ये हमने प्रॉमिस पढ़ा था लेक्चर नंबर 41 की हाँ कैसे होता है ना, उसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन होता है, कॉल बैक फंक्शन एफ वन करके ले लिया, और इसके पास भी दो आर्ग्यूमेंट होते हैं, रिजोल्व और रिजेक्ट करके, है ना। अगर तुम्हारा जो प्रॉमिस है, अब देखो प्रॉमिस क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट, सॉरी प्रॉमिस क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। अब ये क्या करता है, एक तुम्हें मोर readable, मोर क्या होता है, मोर Readable और मोर मैनेजेबल syntax मिलता है कि हाँ इसके थ्रू तुम अच्छे से रीड कर सकते हो, अच्छे से मैनेज कर सकते हो एक्चुअली कैसे कैसे तुम्हारा कोड चल रहा है, सही है। यहाँ देखोगे तुम ये बहुत घूम जाओगे, अच्छा ये यहाँ जाएगा, फिर इसके अंदर भी कॉल बैक लगा हुआ है, तो काफ़ी इसमें दिक्कत आती है हमें। लेकिन हमने प्रॉमिस देखा था कि हाँ भाई ठीक है, हमारा प्रॉमिस है, ये क्या तो रिजॉल्व होगा रिजेक्ट होगा, और फिर यहाँ पे आके तुम उसको कंज्यूम कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आके हम इसको कंज्यूम कर सकते हैं ऐसे करके, सही है दोस्त। और तुम्हारा जो एक प्रॉमिस होता है वो क्या रिटर्न करता है दोस्त, वो क्या रिटर्न करता है, एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है, ठीक है। जिसमें कि हमने स्टेट देखी थी, हमने वैल्यू देखी थी। वैल्यू क्या होती है इनिशियली, अनडिफाइंड होती है, है ना। स्टेट क्या होती है इनिशियली, पेंडिंग स्टेट होती है ना। फिर जाके इवेंचुअली हमने पढ़ा था ना, देखो मैं तुम्हें दिखाता भी हूँ, हमने सारी चीज़ें कर रखी हैं प्रीवियस लेक्चर में, है ना। फोर्टी टू लेक्चर में हमने कुछ नहीं लिखा था, ठीक है यार। देखो ये सारी चीज़ें हमने लिख रखी थी, प्रॉमिस पढ़ा था ना, represent the eventual completion of an asynchronous operation और टास्क या कोड, जो भी तुम बोलना चाहो, ठीक है। मोर Readable होता है, मोर मैनेजेबल होता है। ऑब्जेक्ट है ना, रिटर्न क्या करता है, ऑब्जेक्ट करता है, represent the eventual complete. Main चीज़ यही है, इतनी चीज़ मेन है, ये पढ़ लो, इतनी चीज़ अगर तुम्हें समझ में आ गई तुम्हें प्रॉमिस समझ में आ गया है, ठीक है। और ये क्या है, ये इवेंचुअल कंप्लीशन और failure of an async operation, मतलब कंप्लीट हुआ मतलब फुलफिल हो चुका है, और नहीं हुआ तो वरना रिजेक्ट हो चुका है। ये चीज़ हमने अच्छे से देख रखी है। ऑल तो मैंने एक चीज़ छुड़वा रखी है तुम्हारी, बोलोगे क्या अभी हमने एरर हैंडलिंग नहीं देखी है, वो भी देखेंगे आगे जाके, है ना। इसके बाद शायद से वही हो, लेकिन इस लेक्चर के बाद प्रॉमिस के जो मेथड होते हैं वो देखेंगे, उसके बाद हम एरर हैंडलिंग देखेंगे, ठीक है। काफ़ी सही एरर हैंडलिंग भी वो भी देखेंगे, सही है। एक ही लेक्चर में देख लेंगे सारी की सारी एरर हैंडलिंग कि हाँ अगर मुझे एरर हैंडल करना है कॉल बैक फंक्शन में तो मैं वहाँ कैसे कर सकता हूँ, मुझे एरर हैंडल करना है प्रॉमिस में वहाँ कैसे कर सकता हूँ। अभी हम पढ़ने वाले async await, वहाँ पे मुझे एरर हैंडलिंग करनी है, मैं वहाँ कैसे कर सकता हूँ, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो मैं बोलूँगा तुमसे आने वाली क्लासेस में, ठीक है, चाहे हम बैक एंड बना रहे होंगे चाहे फ्रंट एंड बना रहे होंगे, ठीक है, मतलब बैक एंड मेजरली, ठीक है, हम सबसे ज़्यादा async await का यूज़ कर रहे होंगे, है ना, क्योंकि अंडर द हुड वो क्या है, async await, under the hood वो promises ही है, और प्रॉमिस के under the hood call back है, सही है। तो काम काम वही हो रहा होगा, लेकिन जो हमें async await मिलता है वो इतना सिंपल, इतना Readable, इतना मैनेजेबल syntax होता है, बहुत ज़्यादा है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, साफ साफ दिख रहा है कैसे कैसे तुम्हारा कंट्रोल जा रहा है, एकदम साफ साफ दिखेगा तुम्हें, है ना, कैसे कैसे चीज़ें चल रही हैं, बहुत ईजी होगा ना डिकोड करना उसको, बहुत ही ईजी होगा। अभी हम पढ़ने वाले सारी चीज़ें कि हाँ कैसे कैसे लिखेंगे, सारी चीज़ें अच्छे से पढ़ेंगे, सही है दोस्त। तो फिर हमने ये देखा था प्रॉमिस पेंडिंग है, इनिशियल स्टेट है ना, वैल्यू भी अनडिफाइंड होगी, फिर ये हम वैल्यू के लिए देख रहे हैं ना, फिर जब इवेंचुअली मतलब जो अगर तुम्हारा प्रॉमिस सेटल्ड हो गया, फिर मैंने यहाँ पे लिखा था देखो सेटल्ड क्या तो प्रॉमिस फुलफिल होगा या फिर रिजेक्ट होगा, ठीक है। फिर वैल्यू अकॉर्डिंग टू ये हो जाएगी क्या वो रिटर्न कर रहा है, ठीक है, तुम क्या फंक्शन में रिटर्न करा रहे हो, ऐसे करके हम रिटर्न कराते हैं ना।
रिजोल्व और जो भी यहाँ देते हैं वो चीज़ हम रिटर्न कराते हैं ना, वो चीज़ हम रिटर्न कराते हैं, ये तुमको पता होगा, प्रीवियस दो लेक्चर तुमने देख रखे हैं, सही है दोस्त। तो ये फिर हमने वही सेटल के बारे में लिख रखा है, क्या तो प्रॉमिस फुलफिल होगा या फिर रिजेक्टेड होगा, ठीक है, ये चीज़ है। क्रिएशन ऑफ प्रॉमिस हमने देख रखा था कि हाँ हम कैसे प्रॉमिस को क्रिएट करते हैं। एक हम प्रॉमिस कंस्ट्रक्टर होता है, ठीक है दोस्त, ये प्रॉमिस कंस्ट्रक्टर होता है, इसके थ्रू हम ये न्यू कीवर्ड क्या होता है प्रॉमिस, अभी हम आगे आके ना क्लासेस पढ़ेंगे, है ना, क्लासेस पढ़ेंगे, क्लासेस के अंदर कंस्ट्रक्टर क्या होते हैं, सारी चीज़ें होती हैं, वो सारी चीज़ें हम आगे आके पढ़ेंगे। तो तुम्हें ना यहाँ पे एक रफ आइडिया, मतलब जब हम वो पढ़ेंगे ना तुम्हें एक आइडिया लग जाएगा, अच्छा ये चीज़ ऐसे लिखी होगी, इसको मैं ऐसे यूज़ इसलिए कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो न्यू कीवर्ड क्या होता है ये भी अपना आप में है ना, इसको भी हम अच्छे से समझेंगे। फिर दिस कीवर्ड भी आता है, वो सारी चीज़ें हम सीख रहे होंगे, टेंशन क्यों ले रहे हो, वो सारी चीज़ें भी सीखेंगे। बट हाँ तुम्हें इसका मतलब समझ में आ जाएगा ये क्या लिखा है ना, ये तुम्हें एक प्रॉमिस बना के रिटर्न कर रहा है, ठीक है, जो भी तुम इसमें पैरामीटर पास कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग, सही है। ये आगे देखेंगे जाके, टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, समझे दोस्त। तो ये प्रॉमिस कंस्ट्रक्टर होता है, इसको मैंने ऐसे प्रॉमिस कंस्ट्रक्टर लिख दिया। यहाँ से तुम क्या कर रहे हो, एक न्यू प्रॉमिस क्रिएट कर रहे हो, है ना, वो तुम्हें रिटर्न करता है एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट। फिर ये पूरा इसका था कि हाँ इसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन दोगे, फिर तुम्हारे पास दो ही आर्गुमेंट होंगे, रिजोल्व और रिजेक्ट करके, है ना। रिजोल्व कब कॉल करोगे तुम, जब तुम्हारा प्रॉमिस कंप्लीट हो जाएगा। रिजेक्ट कब कॉल करोगे, जब तुम्हारा जो भी प्रॉमिस होगा, है ना, या फिर मैं बोलूँ कि जो भी तुम्हारा टास्क होगा वो क्या होगा, इनकम्प्लीट हो रहा होगा, मतलब कंप्लीट नहीं होगा ना, कुछ एरर आ गया होगा, कुछ भी हो गया, तुम इसमें करा दोगे करके, और फिर हम आगे आके उसको एरर हैंडलिंग कर लेंगे अच्छे से कि भाई साहब देखो यहाँ दिक्कत आ रही है, ये दिक्कत आ रही है, इसको सोल्व कर लो, सही है दोस्त, ठीक है, बात आ गई समझ में। एसिंक टास्क हो गया, ऑपरेशन हो गया, ठीक है, ये है ना। ये अगर देखो हाँ एक चीज़ और, जब हम ये प्रॉमिस को क्रिएट करते हैं ना, जब हम प्रॉमिस को क्रिएट करते हैं, ये क्या होता है, एक सिंक्रोनस ऑपरेशन होता है ना, एक सिंक्रोनस ऑपरेशन होता है। अच्छा मैंने पीछे एसिंक बोल दिया ना यार, कंफ्यूजन होती है बोलने में, बट चलो कोई नहीं, ठीक है। तो ये क्या होता है, जब हम इसको प्रॉमिस को क्रिएट कर रहे हैं, ये क्या होता है, एक सिंक्रोनस क्या होता है, तो ध्यान से सुनो, कंफ्यूजन नहीं होना। जब तुम प्रॉमिस को क्रिएट कर रहे हो वो क्या होता है, एक सिंक्रोनस ऑपरेशन होता है। लेकिन जब तुम प्रॉमिस को कंज्यूम कर रहे हो, है ना, डॉट then लगा के उसके अंदर एक कॉल बैक फंक्शन पास कर रहे हो, वो क्या होता है, एक asynchronous code होता है ना, asynchronous टास्क होता है। ये चीज़ याद रखना। तभी तो जब तुम डॉट then के अंदर जो फंक्शन लिखते हो वो कहाँ जाता है, माइक्रो टास्क क्यू में जाता है। माइक्रो टास्क की प्रायोरिटी क्या होती है, हाई होती है, सही है। ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए तुम्हें दोस्त, ठीक है, पता है मेरे दोस्त को, ठीक है। हाउ टू कंज्यूम तुमने देख लेता है ना। फिर हम डॉट then लगाते हैं, एक हमारा होता है ऑन फुलफिलमेंट, एक होता है ऑन रिजेक्टेड। ऑन रिजेक्टेड अभी तक हमने हल्का सा देखा था, हल्का सा आइडिया लिया था, लेकिन हमने इनको डीप में नहीं देखा था। बेसिकली ये हमारा एरर हैंडलिंग वाले पार्ट में हम इसको अच्छे से कवर कर लेंगे, सही है। अभी तक हम हाँ हाँ वाली चीज़ें देख रहे हैं, ना ना वाली चीज़ें भी आगे आगे कवर कर लेंगे, सही है दोस्त। फिर ये हमने पूरा उसका देखा था कैसे कोड का फ्लो हो रहा है, कैसे कैसे चीज़ें काम कर रही है। लेक्चर नंबर 42 एक बार मैं खोल लेता हूँ, है ना, आओ लेक्चर नंबर 42 खोल लेते हैं। तो यहाँ पे देखो हमने वही प्रॉब्लम स्टेटमेंट को सोल्व किया था जो हमने लेक्चर नंबर 40 में लिया था, एक फूड ऑर्डरिंग ऐप, कि हाँ कैसे कैसे तुम्हारी प्रॉब्लम सोल्व हो रही होगी। हमने कुछ नहीं किया था, जस्ट जो तुम यहाँ करा रहे हो ना, जस्ट तुम ये जो ऐसे करा रहे हो, इसको हमने एक ठीक है, प्रॉमिस के अंदर लिख दिया था ना। देखो एक प्रॉमिस के अंदर इसको बाइंड अप कर दिया था कि हाँ भाई साहब तुम प्रॉमिस के अंदर आ जाओ, है ना, प्रॉमिस के अंदर आ जाओ। और रिटर्न कैसे करा रहे थे, ये आर ई एस, क्योंकि यहाँ पे तो हम देखो कॉल बैक के थ्रू कॉल लगा दे रहे थे, लेकिन हम यहाँ पे एक आर ई एस बेसिकली यहाँ पे रिजोल्व और रिजेक्ट, ठीक है, इसका सहारा ले रहे थे रिटर्न कराने के लिए। और ये सर्च फूड कहाँ से आ रहा था, मतलब इसको तुम्हें ये क्या, देखो ध्यान से सुनो, ये कहाँ, ये कहाँ कॉल मारेगा पता है, ये दोस्त कहाँ कॉल मारेगा, ये कॉल मारेगा इसको, इस वाले कॉल बैक कंज्यूम वन को, है ना। ये हमने प्रीवियस लेक्चर में अच्छे से देखा, स्टेप बाय स्टेप हमने जब इसको डिकोड किया था, डिबग किया था, अच्छे से चीज़ें देखी थी कि हाँ भाई साहब ऐसे ऐसे चीज़ें चल रही हैं, सही है, क्योंकि ये हमारा एज अ कॉलिंग काम कर रहा है ना, एज अ रिटर्न काम कर रहा है, एक्चुअली रिटर्न नहीं है, ये भी तुम्हें अच्छे से एग्जाम्पल पता है, रिटर्न काम कर रहा है लेकिन रिटर्न नहीं है, है ना। फिर ये तुम्हें इवेंचुअली जब ये पूरा कैसे होगा, इनिशियली ये रिटर्न क्या काम करेगा दोस्त, बताओ बताओ बताओ। इनिशियली तो ये एक रैंडम, मतलब रैंडम कह रहा हूँ, एक पेंडिंग प्रॉमिस रिटर्न कर देगा, ठीक है। बट जब ये, ये तुम्हारा कहाँ पे जाएगा, मैक्रो टास्क या फिर इवेंट क्यू में या फिर कॉल बैक क्यू में जाए, कॉल बैक क्यू में जाएगा, है ना। तो जब ये आके एग्जीक्यूट होगा तब ये इस वाली लाइन पे पहुंचेगा, है ना, तब इस वाली लाइन पे पहुंचेगा तो तब इसको कॉल लगेगा, अदरवाइज यहाँ तक तुम्हारा कंट्रोल रीच ही नहीं होगा ना, यहाँ तक तुम्हारा कंट्रोल आएगा ही नहीं। कब यहाँ तक, यहाँ पे, यहाँ पे कंट्रोल कब आएगा तुम्हारा, जब ये वाली लाइन एग्जीक्यूट हो रही होगी, ये वाली लाइन एग्जीक्यूट हो रही होगी, है ना। तो तुम्हें ये बात भी अच्छे से पता है, प्रीवियस लेक्चर का चल रहा है पूरा एकदम फ्लैशबैक, प्रीवियस दो तीन लेक्चर में हमने क्या किया, ठीक है। आज के लेक्चर में क्या खास होने वाला है, आज के लेक्चर में कुछ खास नहीं होने वाला है, बहुत ईजी होने वाला है और छोटा भी होगा आज का लेक्चर, है ना, आधे घंटे का भी हो सकता है। इसको ही हमें शॉर्ट करना है, ठीक है। एक नया सिंटैक्स इंट्रोड्यूस कराऊंगा मैं तुम्हें, ठीक है। कुछ नहीं है, सिंटैक्टिकल शुगर है। सिंटैक्टिकल शुगर का मतलब तुम्हें पता है, लिखने का सिंटैक्स अलग है, मतलब लिखने का सिंटैक्स तुम्हें मोर इजी वे में मिल जाता है, लेकिन under the hood functionality same ही होती है, काम सेम ही कर रहा होता है ना, ये नहीं कुछ अलग। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा है यहाँ पे वाई लूप, मतलब वाई लूप कर लिख रहा हूँ, ठीक है। मैंने लिखा तुम्हारा, मतलब तुम लिख सकते हो, कैसे बोलूँ मैं कि देखो लिखने का सिंटैक्स सेम ही है ना, लिखने का सिंटैक्स सेम है, लेकिन इसके अंदर चीज़ें वही काम कर रही है ना, इसके अंदर चीज़ें वही काम कर रही है। बस बात इतनी सी है ना, बात इतनी सी है कि हाँ तुमने ये अभी लिखेंगे हम async await लिख दिया, तो ये कुछ नया फंक्शन नहीं है, कुछ ऐसा अलग ही चीज़ नहीं है, नहीं, ये अंडर द हुड यही काम हो रहा है ना, अंडर द हुड प्रॉमिस वाले सीन है ना, ठीक है। चलो समझ में आ गया तुम्हें कि हाँ प्रॉमिस ही पढ़ रहा हूँ मैं, बस हाँ मुझे लिखने का सिंटैक्स थोड़ा अलग सा मिल गया, अदरवाइज चीज़ें सेम ही है ना, कंफ्यूज नहीं होना, चीज़ें सेम ही है, ठीक है। बस सिंटैक्स याद करना है तुम्हें ना, सिंटैक्स को ध्यान में देना है। हाँ सिंटैक्स ऐसे ऐसे काम कर रहा है, फंक्शनैलिटी तो तुम्हें अपना आप आ जाएगी, कैसे आएगी अभी मैं सिखाऊंगा, सही है। ये चीज़ हमने देखो प्रीवियस लेक्चर का पूरा कर लिया है, क्योंकि देखो यहाँ पे क्या होता हमारा, अगर मैं तुम्हें दिखाऊं यहाँ पे ये तुम्हारा क्या क्रिएट हुआ था दोस्त बताओ मुझे, एक प्रॉमिस हेल क्रिएट हुआ था ना। देखो प्रॉमिस के अंदर प्रॉमिस है ना, प्रॉमिस के अंदर तुम प्रॉमिस कंज्यूम कर रहे हो, तो ये भी क्या हो गया था तुम्हारा एक प्रॉमिस हेल क्रिएट हो गया था। फिर हमने सहारा लिया था promise चेन का, ठीक है, promise चेन का हमने सहारा लिया था और दो then करके इस पर चेनिंग कर दी थी कि हाँ भाई साहब ये रिटर्न कहाँ जाएगा, ये रिटर्न कहाँ जाएगा बताओ, ये रिटर्न जाएगा यहाँ पे।
है ना, ये रिटर्न जाएगा यहाँ पे, फिर इसको चीज़ें मिल रही होंगी, ठीक है, ठीक है, समझ में आ रही है, आ रही है, बढ़िया, बहुत बेहतरीन। तो यार तुम्हें ये भी समझ में आ गया कि हाँ कैसे कैसे ये चीज़ें काम कर रही हैं। और ये अभी मैंने जो 10 मिनट तुम्हें बताया है प्रीवियस लेक्चर का बताया, ठीक है, लेकिन आज हमारा जो न्यू लेक्चर होगा वो होगा हमारा async await के ऊपर, ठीक है। async await क्या होता है बताओ, डॉक्यूमेंटेशन में चलते हैं एक मिनट। ये देखो क्या लिखा है, the async function declaration create a binding of a new async function to a given name. क्या लिखा है, declaration creates a binding of a new async function to a given name. क्या होता है समझ नहीं आई, बता तो बताता ना। The await keyword permitted, मैं तुम्हें जो मेन मतलब समझाना चाहता हूँ वो या, ये देखो, ठीक है, ये जो मैं तुम्हें पढ़वाऊंगा वो देखना, ठीक है। Written in a clear way style, ठीक है, ये देखो बस जो जो मैं मार्क कर रहा हूँ, ठीक है, written in a cleaner style, ठीक है। फंक्शनिंग कैसे होती है वो भी पढ़ लेंगे, उसकी टेंशन नहीं है, फंक्शनिंग पढ़ लेंगे अभी। लेकिन जो मैं तुम्हें समझा रहा हूँ कि हमें क्या मिलता है, एक मोर क्लीनर syntax मिलता है, है ना, कंपैरिजन टू promises और कॉल बैक। कॉल बैक की तो बात मत करो, comparison to promises, promise chain और जो तुम्हारा होता है प्रॉमिस हेल, उससे ज़्यादा काफ़ी क्लीनर syntax मिलता है, ठीक है। Avoiding the need of explicit, ये देखो promise चेन, ठीक है, हम इससे promise चेन, promise chaining करने से बच सकते हैं, ये सब लिख रखा है, ठीक है। ये दो चीज़ देख लो कि हाँ हमें क्या मिलता है, एक क्लीनर स्टाइल मिलता है, मैं बोलूँ तुम्हें क्लीनर क्लीनर syntax मिलता है, और तुम promise चेन से बच सकते हो काम async await का यूज़ करके, ठीक है। ये तो चीज़ समझ में आ गया ना, ये तो चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। इसको यूज़ कैसे करते हैं भाई साहब, और ये है क्या, ये तो बताओ, ठीक है। यूज़ करना देखते हैं ना, यूज़ करना देखते हैं। तो async है तुम्हारा, है ना, async है। async से तुम क्या समझ सकते हो पहले ये बताओ मुझे। async मतलब asynchronous टास्क या asynchronous ऑपरेशन या फिर asynchronous code, ठीक है। तो मतलब तुम, और async से यहाँ पे ये है कि तुम एक async करके फंक्शन बनाओगे दोस्त, async फंक्शन बनाओगे। अच्छा async फंक्शन कैसे क्रिएट करते हैं, ये async है ना, इसको हटा दो, एफ यू एन फंक्शन, ठीक है, जो भी तुमने ऐसा फन वन बोला, ठीक है, फन वन ले लिया, ये तुम्हारा एक फंक्शन क्रिएट हो गया। यहाँ पे तुम सी एल जी करा रहे हो हेलो, ठीक है, इतनी चीज़ समझ में आ गई, ठीक है। अब तुम्हें इसको क्या बनाना है, एक async फंक्शन बनाना है, बन गया async फंक्शन। ये इसका syntax है। अभी await नहीं देखा, await नहीं देखा ना, await नहीं देखा, await क्या होता है इसको भी देखेंगे। ये तुम्हें क्या बनाना है, एक async फंक्शन बनाना है। तुम्हारा एक async फंक्शन बन गया। अच्छा async फंक्शन बन गया, लेकिन काम क्या है इसका, ठीक है, अभी काम नहीं बताया निशांत भाई ने, अभी बताते हैं ना। अभी पहले एक ना फाइल बना लेते हैं, न्यू 43 करके, है ना, Lecture 43, और करते हैं काम को। कंफ्यूजन जो भी होगी ना तुम्हारी अभी क्लियर करता हूँ, तुम टेंशन क्यों ले रहे हो, टेंशन क्यों ले रहे हो दोस्त। Index dot C S, C S क्या होता है, जे एस होता है, सही है। और मैंने क्या बोला, तुमने एक नॉर्मल फंक्शन बनाया, ठीक है, वन वन, सही है, और यहाँ पे सी एल जी लिख दिया हेलो, ठीक है, बढ़िया काम कर रहा है, बढ़िया काम कर रहा है, कोई दिक्कत वाली बातचीत नहीं है। अरे हो जा भैया, कॉल तो लगा लो निशांत भाई, क्या कर रहे हो, ठीक है, बढ़िया काम कर रहा है, बढ़िया काम कर रहा है, हेलो आ रहा है, ठीक है। मैंने क्या किया, मैंने इसके आगे एक async keyword होता है ये पुट कर दिया ना, async keyword होता है ये पुट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं आ रही, कोई बातचीत नहीं आ रही है ना, सब कुछ एकदम मस्त है, कोई कोई टेंशन नहीं है। तो फर्क क्या पड़ा ना, फर्क क्या पड़ा ये बता दो ना, फर्क क्या पड़ा मुझे मेरे दोस्त ये बता दो, सही है, फर्क क्या पड़ा है ना, तुम्हें तुम्हारा क्वेश्चन सही है, फर्क क्या पड़ा, मैं तुम्हें हल्का सा फर्क बता रहा हूँ, एक हल्का सा है ना, हल्का सा फर्क बता रहा हूँ, ज़्यादा ज़्यादा तो कुछ थोड़ी कर रहा हूँ, ठीक है। क्या रिटर्न होना चाहिए दोस्त, क्या रिटर्न होना चाहिए बताओ, क्या रिटर्न होगा बताओ बताओ बताओ, आंसर क्या होगा। देखो देखो घबराना नहीं है, बताना है कि ये बहुत बेसिक सी चीज़ लिखी है मैंने यहाँ पे। आंसर क्या होगा, आंसर हेलो होगा, है ना, नो डाउट हेलो होगा, ठीक है। अब आंसर बताओ, अब क्या होगा आंसर बताओ, आंसर क्या होगा, अब आंसर क्या होगा, फर्क थोड़ी था। अब आंसर बताओ, अब आंसर क्या होगा मेरे दोस्त। ये क्या था भाई, ये क्या है, ये क्या है, ये तुमने ये लगाया और ये पूरा आउटपुट ही चेंज हो गया, ये तो प्रॉमिस बन गया भाई साहब, ये तो प्रॉमिस रिटर्न करने लगा एक, ये तो अजीब चीज़ नहीं हो गई, ये गदर चीज़ नहीं, गदर कह रहा हूँ, मस्त चीज़ नहीं हो गई कि भाई साहब अभी तक तो तुम हेलो हेलो करा रहे थे, ठीक है, लेकिन जैसे ही तुमने एक async फंक्शन बनाया, async फंक्शन बनाया, ये क्या रिटर्न करने लगा, एक प्रॉमिस रिटर्न करने लगा। हाँ, तो यहाँ से हम क्या कंक्लूजन पे जा सकते हैं कि जो हमारा एक async फंक्शन होता है, कोई तुमसे बोले ना async फंक्शन क्या होता है, एक फंक्शन के आगे async keyword लगा दो, async फंक्शन बन गया, async फंक्शन बन गया, ठीक है, async फंक्शन बन गया। तो async फंक्शन क्या होता है मेरे दोस्त, जो कि थोड़ा टाइम ले, टाइम ले, ठीक है। अब ये टाइम नहीं लेगा, टाइम किस केस में लेंगे अभी मैं बताऊंगा, वो सारी चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन यहाँ पे हमारे मेन समझने वाली बात ये है कि जैसे ही मैंने async फंक्शन लगाया, ये एक नॉर्मल फंक्शन से हटके क्या रिटर्न करेगा, नॉर्मल फंक्शन क्या रिटर्न करेगा, तुम देखोगे नॉर्मल फंक्शन अगर ये लिखा हो हेलो रिटर्न करेगा, लेकिन मैंने async लगा दिया तो ये क्या रिटर्न करेगा, एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा। दोस्त क्या रिटर्न करेगा, एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा। एक नॉर्मल फंक्शन और async फंक्शन में कोई डिफरेंस पूछे तो सबसे पहला ये बता देना कि नॉर्मल फंक्शन वो एक पर्टिकुलर वैल्यू रिटर्न करता है जो तुम रिटर्न करा रहे हो, बट जो तुम्हारा एक async फंक्शन होता है वो क्या रिटर्न करता है, एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है। सबसे बड़ा सबसे मेन डिफरेंस, ठीक है, लिख लो अगर तुम लिख रहे हो कहीं, सबसे बड़ा सबसे मेन डिफरेंस, सही है, ये चीज़ हो गई, ठीक है। और क्या है, एक अभी तुम्हारा await keyword भी आता है उसको भी बताता हूँ, लेकिन जो तुम्हारा मेन डिफरेंस है वो समझ गए। अभी देखो ये किसके इक्विवेलेंट है, मैं बताता हूँ ये किसके इक्विवेलेंट है, किसके इक्विवेलेंट है ना। फंक्शन लिखता हूँ, ठीक है, वन टू, ठीक है, रिटर्न, अरे भाई ये आजा सजेशन, दोस्त मैंने तुम्हारे सामने लिखी है कुछ चीज़ें, है ना, तुम्हारे सामने लिखी हैं कुछ चीज़ें, और ये दोनों की दोनों चीज़ सेम है, है ना दोस्त मेरे, ये दोनों की दोनों चीज़ें ना, इतना पार्ट और इतना पार्ट, दोनों चीज़ें सेम हैं। ये देखो दिख रहा है, कुछ डिफरेंस दिख रहा है, कुछ भी डिफरेंस नहीं दिख रहा। तुमने यहाँ पे क्या करा है, एक प्रॉमिस रिटर्न कराया है जो कि रिजोल्व है ऑलरेडी, है ना। अब तुम्हारा माइंड में ये कंफ्यूज होने होगी ये क्या है, ये मैं बताता हूँ रुको, है ना, जो कि रिजोल्व है ऑलरेडी। और ये तुमने देखो यहाँ वही सेम चीज़ कराई है, बस तुमने यहाँ पे एक async लगा दिया और यहाँ पे ये तुमने ऐसे रिटर्न कराया, ठीक है। मतलब एक नॉर्मल फंक्शन के अंदर से अगर तुम्हें कोई बोले प्रॉमिस रिटर्न कराना है, लो प्रॉमिस रिटर्न करा दिया। अच्छा तुम्हें ना एक फंक्शन लेना, एक ऐसा फंक्शन होना जिसके अंदर तुम्हें प्रॉमिस डॉट करके कोई मेथड नहीं लगाने और कुछ प्रॉमिस रिटर्न कराना है। भाई साहब async है मेरे पास, async लगाऊंगा रिटर्न कराऊंगा, ठीक है, ये वाली चीज़ है। अगर तुम्हारा देखो ये डाउट आ रहा है, ये मैंने क्या लिख दिया ना दोस्त, मैंने ये क्या लिख दिया, ये क्या लिख दिया, तो ये सेम इक्विवेलेंट टू दिस है, मैं बताता हूँ तुम्हें, है ना। तो कंफ्यूज नहीं होना, सारे मेथड देखेंगे, जो भी इफ एंड बट होंगे तुम्हारे सारे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अभी वो मेरा बना बनाया प्रॉमिस था, मैंने एक न्यू प्रॉमिस क्रिएट किया, ठीक है, न्यू प्रॉमिस क्रिएट किया, इसके अंदर मैं फंक्शन देता हूँ, ठीक है, एक एनोनिमस फंक्शन दे दिया, यहाँ पे आर ई एस रिजोल्व और आर ई जे रिजेक्ट ले लिया, ठीक है। और इसके अंदर आके मैंने आर ई एस, ये दोनों सेम, दोनों चीज़ें सेम है मेरे दोस्त, ये दोनों चीज़ें सेम है, जो ऊपर लाइन लिखी है और ऊपर ये लिखी है, ठीक है। अब देखो ये क्या है, देखो आया सेम। अब इसमें और उसमें क्या फ़र्क है, देखो इसमें ये है कि भाई साहब तुम्हें पता है तुम्हें रिजोल्व ही रिटर्न कराना है, तो डायरेक्ट प्रॉमिस लो, ठीक है, प्रॉमिस को पकड़ो, प्रॉमिस को पकड़ने के बाद उस पर डॉट रिजोल्व लगा दो, सिंपल सी चीज़ है, सिंपल सी चीज़ है, टेंशन ही नहीं लेनी ज़्यादा। लेकिन अगर तुम्हें चाहिए कि तुम प्रॉमिस पूरा एकदम कंस्ट्रक्टर का यूज़ करो, है ना, तुम पूरी कंडीशंस चेक करो कि भाई साहब अगर ये होगा तो मैं रिजोल्व कराऊंगा, वो होगा तो मैं रिजेक्ट कराऊंगा, तो तुम्हें पूरा ऐसा कंस्ट्रक्टर का सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन हमें पता है, हमें एक एट द एंड एक हम एग्जाम्पल चेक कर रहे हैं, ठीक है, एग्जाम्पल चेक कर रहे हैं जिसके अंदर हमें रिजोल्व भी कराना है, तो मैं ये ना लेके मैं ये ले लेता हूँ, दोनों चीज़ सेम है ना, दो, दो दोनों चीज़ सेम है, ठीक है। तो तुम फ़र्क देख सकते हो कि कुछ नहीं है इस वाले ऊपर वाली चीज़ में और नीचे वाली चीज़ में, देख रहे हो कुछ फ़र्क नहीं है ना, कुछ फ़र्क नहीं है। आ रही है कि नहीं यार चीज़ समझ में? अच्छा, इसको कैसे कंज्यूम करते थे, किसी को कुछ याद आ रहा है क्या, किसी को कुछ पता है क्या, बताओ इसको कैसे कंज्यूम करते थे? इसको मैं कैसे कंज्यूम करता था बताऊं? मैं बताता हूँ, इसको हटा देते हैं, है ना, इसको भी हटा देते हैं, अरे इसको तो हटा दे गलत, ठीक है। इसको कैसे कंज्यूम करते थे, हट जाओ भाई, तो ये फंटू लगाया, डॉट देन करके चीज़ होती थी, है ना। मैं एक एरो फंक्शन ले लेता हूँ, जल्दी से हो जाएगा मामला पानी, सी एल जी कर देता हूँ, डेटा करा देता हूँ यहाँ पे, फिर तुम्हें डेटा देना भी पड़ेगा, ठीक है। तो ये तुम डॉट देन करके ये हेलो आ गया। अब ये ये हेलो कहाँ से आया, ये ऊपर वाले से आया, ठीक है। तुम सेम चीज़ कहाँ पे अप्लाई कर सकते हो दोस्त, तुम सेम चीज़ यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। उसको भी लगे रहने देते, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो हेलो हेलो, तो कंजप्शन सेम है दोनों का, है ना, कंजप्शन सेम है कि async फंक्शन है या ये है, ठीक है। ये हमारा प्रॉमिस का वाला syntax है, ये हमारा async वाला syntax है, ठीक है, ठीक है। आया कि नहीं आई बात समझ में दोस्त, आई कि नहीं आई बात समझ में, उसको मैं नीचे बुला लेता हूँ क्योंकि गंदा हो गया क्या, ठीक है अभी करते हैं सही, ठीक है हो गया। तो ये तुम्हारा async फंक्शन है। हम क्या सीखने वाले हैं, async फंक्शन सीखने वाले, ठीक है। निशांत भाई तुमने भी ये बताया कि हाँ ऊपर जो लिखा है वो लिखा है सेम है, और नॉर्मल फंक्शन और async फंक्शन में ये डिफरेंस होता है कि जो तुम रिटर्न कर रहे हो नॉर्मल फंक्शन में वैल्यू वो सेम ही एज इट इज रिटर्न हो जाती है, बट जो कि तुम एक async फंक्शन में रिटर्न कर रहे हो वो क्या रिटर्न होता है, वो एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न होता है, ठीक है। चलो जिस समझ में आती है बात, मतलब तुम यार निशांत भाई ये कहना चाह रहे हो कि async फंक्शन जब वो प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, मतलब मैं ये समझूँ कि कुछ async ऑपरेशन के लिए हम यूज़ कर सकते हैं इसे? मैंने कहा हाँ भाई तुम समझ सकते हो, बिल्कुल तुम सही डायरेक्शन में जा रहे हो, हाँ है ना। तो async फंक्शन है तो मतलब कहीं ना कहीं रिलेशन तो है, async टास्क से रिलेशन है, है ना, इतना तो हमें समझ में आता है, ठीक है, ठीक है। इसको मैं ऐसे लिखा रहने देता हूँ, है ना। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा है यहाँ पे, और तुम्हें जैसे कि एक प्रॉमिस ऊपर क्रिएट कर लेते हैं ना, ऊपर क्रिएट कर लेते हैं और फंक्शन करके ही क्रिएट कर लेते हैं ना, और इसको कर देता हूँ प्रो, ठीक है। ध्यान से देखना, ध्यान से देखना कैसे काम होगा, ध्यान से दोस्त, ध्यान से, है ना, प्लीज़ समझ में आ जाएंगी सारी चीज़ें, समझ में आ जाएंगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, मैं कह रहा हूँ, बट शर्त ये है ध्यान से देखना ना। रिटर्न वही लिखूंगा, प्रॉमिस न्यू प्रॉमिस, ठीक है। एक फन फंक्शन ले लिया जिसका नाम क्या रख देता हूँ, प्रो वन रख देते हैं ना, ऐसे ही रख देते हैं, या कॉल कॉल बैक नहीं रखते हैं, ऐसे रख देते हैं, ऐसा अच्छा लग रहा है, ठीक है। कंफ्यूज तुम नहीं होगे, मुझे पता है कि ऊपर प्रो लिखा है, प्रो वन लिखा है, कुछ रिलेशन है, भाई कुछ रिलेशन नहीं है। प्रो वन क्या है, कॉल बैक फंक्शन है जस्ट, सही है, ये चीज़ आ गया। अब इसके अंदर तुमने सी एल जी कराओ, या सी एल जी भी नहीं कराते हैं, सी एल जी भी नहीं कराते हैं, आर ई एस क्या करा देते हैं, हेलो, वही सम हेलो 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 कर रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन ये जो तुम्हारा async है, है ना, async है, ये कैसे चलेगा, ये देखो कुछ तुम्हें यूज़ करना पड़ता है जो कि तुम्हारा होता है await. Let A V A I T, यहाँ क्यों लिख रहा हूँ, let x equals to await, promise को, मतलब फंक्शन को कॉल मारो, प्रो को, है ना, प्रो को कॉल मार दिया तुमने, ठीक है। अब एक्स में देखना क्या आएगा, इसका अभी मैं तुम्हें समझाऊंगा कैसे एक्स में अनडिफाइन आ रहा है, ऑब्वियसली अनडिफाइन आएगा, ऑब्वियसली अनडिफाइन आएगा, मतलब ये पहले तो ये बताओ एक्स अनडिफाइन कौन सा वाला था ना, पहले तो ये ये तो पता चले अनडिफाइन है कौन सा वाला, क्योंकि तुमने दो जगह कंसोल करा रखा है, एक यहाँ करा रखा है और यहाँ करा रखा है। ये अनडिफाइन है किसका, पहले ये बता दो मुझे, अनडिफाइन है किसका। मैंने कहा बहुत अच्छे, बहुत अच्छा सवाल है, अनडिफाइन है किसका ये जान लो, ठीक है। तो ये कैसे जानेंगे, मैंने कहा फिर सोल्व करना स्टार्ट करो, ठीक है, करवाओ सोल्व, ठीक है, आओ। फंक्-, प्रो फंक्शन है, ठीक है, डेफिनेशन लिखी है, फंक्शन लिखा है, इसको यहाँ पे कॉल करेंगे नहीं करेंगे, ठीक है। async फंक्शन लिखा है, क्या async फंक्शन कुछ अलग होता है? अलग जो था हमने बता दिया, लेकिन एट द एंड ये भी क्या एक नॉर्मल फंक्शन है ना, एट द एंड ये क्या एक नॉर्मल फंक्शन है जिसके पास async लगाती कुछ एक्स्ट्रा पावर आ जाती है बस, ठीक है, एट द एंड फंक्शन है। फिर फन मिला यहाँ पे, अब हम कर रहे हैं कॉलिंग, फन वन को कॉलिंग करा, let x equals to await pro, ठीक है, लेक्स लेक लेक क्या कर रहा हूँ मैं, let x equals to await pro, ध्यान से सुनना, ठीक है, मतलब इसे एक मतलब फंक्शन मिल गया, ठीक है, ये यहाँ गया, ठीक है, ठीक है, इसने ये रिटर्न करा दिया, ठीक है। जब ये रिटर्न कराया, ये कहाँ आएगा, ये जो रिटर्न कराएगा, देखो मैं अगेन बताता हूँ तुम्हें, रिटर्न हेलो, ठीक है, और ये एक्स का देखो, अब देखो कुछ कुछ क्यों नहीं आ रहा दोस्त, कुछ कुछ क्यों नहीं आ रहा, कुछ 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 क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं आ रहा, आ रहा, मैं बताता हूँ तुम्हें डिफरेंस, कुछ क्यों नहीं आ रहा, रीज़न है उसके पीछे, है ना, रीज़न है, क्योंकि हम रिटर्न नहीं करा सकते ऐसा, मतलब ये हेलो रिटर्न नहीं होगा, अगर तुम वहाँ रिटर्न कराओगे ये पूरा, है ना, ये इसकी जगह लिखोगे तो होगा। अब मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, ये हुआ, ठीक है, एक्स आया, अब ये एक्स हेलो आया, ठीक है दोस्त, ये एक्स हेलो आया तो हेलो ये वाला है, है ना। अच्छा डेटा में क्या आया, अब देखो डेटा में अनडिफाइन आया, देखो ध्यान से देखो, अब क्यों आया उसका रीज़न भी है, मैं बताता हूँ। डेटा अनडिफाइन है, डेटा अनडिफाइन है, कैसे है डेटा अनडिफाइन ये भी तो बताइएगा ना प्रभु, क्योंकि, क्योंकि तुम्हें पता है ये, ये एक फंक्शन है, ठीक है, ये फंक्शन यहाँ पे कनेक्ट है, तो मतलब तुम जब यहाँ पे रिटर्न कराओगे, है ना, कुछ रिटर्न कराओगे डेटा तो ये रिटर्न कहाँ जाएगा प्रभु? ये रिटर्न इसके अंदर आएगा, है ना, ये रिटर्न इसके अंदर आएगा। तो ये वाला डेटा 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 बहुत बड़ा डेटा, ठीक है। हाँ, तो कुछ ऐसे ऐसे काम कर रही हैं चीज़ें। अगर तुम स्टिल कंफ्यूजन हो, मैं तुम्हें थोड़ा सा लेके चलता हूँ लिखने वाले मोड पे, क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे कैसे होती हैं, ये बताता हूँ, ठीक है। आओ अच्छे से समझेंगे, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैंने अच्छे से पढ़ा समझा दिया तो मैं तो मज़ा आ जाएगा। आओ समझते हैं ना क्या क्या हो रहा है। पेंसिल, ये एक फंक्शन है, ठीक है, एक फंक्शन है, फंक्शन की डेफिनेशन है ना, फंक्शन की डेफिनेशन है, इसको ऐसा कर लेंगे क्योंकि वहाँ लिखा बढ़ा जाता है। ये बढ़िया है, ये बढ़िया है गुरु, ठीक है, है ना। आओ, ये क्या है तुम्हारा फंक्शन है, फंक्शन की डेफिनेशन है, ठीक है, फंक्शन की डेफिनेशन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये भी एक फंक्शन है, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारा फन वन को कॉल लगा, क्या डॉट देन भी हाथों हाथ एग्जीक्यूट होगा? नहीं, मैंने क्या बोला, ये डॉट देन वाला पार्ट क्या होता है, एक asynchronous टास्क होता है जो कि बाद में होगा, है ना। जब तक इसके अंदर वाला फंक्शन कॉल नहीं होगा तब तक इसको कुछ आता नहीं पता नहीं, ठीक है, बात समझ में आ गई। तो फन वन लगा, ठीक है, फन वन का है, क्या फन वन ये है? नहीं, ये तो प्रो है, ये क्या है, फन वन ही है, ठीक है। यहाँ आएगा, है ना, यहाँ आएगा। यहाँ आने के बाद दोस्त क्या होगा, ये let x equals to await ये, ठीक है। तुमने अभी तक अवेट का जो भी सीन होता है वो नहीं समझा कि एक्चुअली अवेट क्या होता है, ठीक है, अवेट क्या होता है। तो मेरे दोस्त अवेट सिर्फ इतनी सी चीज़ होती है कि भाई साहब ये क्या रिटर्न करेगा, ये एक प्रोमिस है ना। अब अच्छा ठीक है, अब अवेट हम कहाँ लगाएंगे? अवेट यार देखो हम सारी चीज़ें किससे रिलेटेड पढ़ रहे हैं, अब एसिंक्रोनस से पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो मैं कोई पागल तो हूँ नहीं, मैं हर जगह अवेट पुट कर दूंगा। अवेट का अब निशांत भाई हमें बता रहे हैं, अवेट सिर्फ हम वहीं लगाएंगे जहाँ पे तुम्हें लग रहा है कि कोई टाइम टेकिंग टास्क है जो कि फ्यूचर में कंप्लीट होने वाला है, अभी हाथों हाथ कंप्लीट नहीं हुआ, जो कि फ्यूचर में कंप्लीट होने वाला है, तब हम अवेट का यूज करेंगे, ठीक है। अवेट मतलब ये होगा, अवेट लिखा है जब तक ये क्या है प्रो, ठीक है। अच्छा प्रो पे जाएगा, प्रो पे गया यहाँ, तो ये प्रोमिस रिटर्न करेगा, ठीक है। अब प्रोमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न होगा। अब हम प्रोमिस कब यूज करते हैं, वही जब हमारा कोई asynchronous ऑपरेशन होता है मेजरली, है ना, वही यूज करते हैं हम प्रोमिस। तो जब तक ये प्रोमिस रिजोल्व नहीं होगा, ध्यान से सुन लो दोस्त, अभी मैं तुम बोलोगे अच्छा रिजेक्ट भी हो सकता है, हाँ वो भी हो सकता है, लेकिन हम वो वाला केस अभी डिस्कस नहीं कर रहे हैं मेरे प्यारे दोस्त, है ना। अभी हम कौन सा डिस्कस कर रहे हैं कि, कि रिजोल्व वाला, ठीक है, ठीक है। तो जब तक ये प्रोमिस रिजोल्व होकर रिटर्न नहीं होगा, ये लाइन से यहाँ लाइन पे आएगा नहीं ये दोस्त, ये लाइन से यहाँ लाइन पे आएगा नहीं। अवेट का मतलब यहाँ रुक जाएगा ये, कि भाई साहब देखो ध्यान से सुनो, अवेट का मतलब अवेट कि भाई साहब रुक जाओ, होल्ड पे रुक जाओ ना, जब तक ये वाला चीज तुम्हें क्या रिटर्न नहीं कर देता, एक रिजोल्व प्रॉमिस रिटर्न नहीं कर देता, या एक ऑब्जेक्ट प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न नहीं कर देता जिसकी स्टेट क्या है, फुलफिल्ड या फिर रिजेक्ट, बट हम रिजेक्ट वाले केस को डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, जब तक तुम्हारा कोई रिजोल्व प्रॉमिस रिटर्न नहीं हो जाता तब तक ये इस लाइन से इस लाइन पे आएगा नहीं, है ना। तुम्हें मैं इसका एग्जांपल देता हूँ, जो मैंने बोला उसका एकदम तुरंत एग्जाम्पल लो, है ना। आओ, मैंने लिखा सेट टाइम आउट, ठीक है, एक ऐसे फंक्शन बना लेता हूँ, तुम्हें दिखाना ही तो है ना। ये दस सेकंड ले रहा है ना, दस सेकंड ले रहा है। अभी देखो एक्स लिखा है, मैं एक्स के बाद लिख देता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ एंड, ठीक है, और यहाँ पे लिख देता हूँ सी एल जी स्टार्ट, ठीक है। देखो अब ध्यान से देखो, तुम्हारा मैं बताता हूँ क्या प्रिंट होगा, स्टार्ट प्रिंट होगा और स्टार्ट के बाद तुम दस सेकंड तक रुक जाना। देखो दस सेकंड तक रुकोगे, ये वाली लाइन कभी हो, ये वाली लाइन पे है इस समय तुम्हारा कंट्रोल यहाँ पे होल्ड पे अवेट वेटिंग कर रहा है, ठीक है। जैसे इसका वेट खत्म हुआ दस सेकंड का, जैसे इसका वेट खत्म हुआ दस सेकंड का, इस वाली लाइन पे आएगा, एंड प्रिंट कराया, इस वाली लाइन पे एक्स। अब देखो एक्स के अंदर क्या आएगा, जो भी तुम रिजोल्व करा के भेजोगे, जो भी रिटर्न भेजोगे, देखो क्या भेजा तुमने यहाँ से, ये भेजा, ये हेलो। अब यहाँ पे तुम बोलोगे भाई साहब मुझे एक बात बताना, ये प्रोमिस क्या रिटर्न करता है? ये तो एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न करता है जिसको मुझे कंज्यूम करना पड़ता है, जिसको मुझे कंज्यूम करना पड़ता है। मैंने कहा बिल्कुल सही पकड़े हैं भाई साहब, है ना, जिसको हमें कंज्यूम करना पड़ता है। तुमने तो डायरेक्ट ये एक्स के अंदर हेलो को ले लिया, है ना, एक्स के अंदर हेलो को ले लिया, तुमने तो इसको कंज्यूम ही नहीं करा। मैंने कहा यही इसका कंज्यूम, ये रिटर्न क्या करेगा, ये एंड रिजल्ट करेगा, है ना। अंडर द हुड ये डॉट देन वगैरह सब कुछ कर लेता है। ये तुम्हें यहाँ पे तुम सोचोगे अच्छा एक्स आएगा, है ना, एक्स आएगा, तुम सोचोगे ऐसा डॉट देन लगाना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें नहीं, ये तुम्हें अवेट करके पूरा प्रॉमिस मस्त करके देगा। तभी तो तुमने एक्स के अंदर क्या मिला, एक हेलो मिला, नॉट तुम्हें एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट मिला। अच्छा प्रॉमिस ऑब्जेक्ट कब मिलेगा, तुम मानोगे नहीं है, नोटी हो रहे हो, लो प्रॉमिस ऑब्जेक्ट लो तुम। समझ में आएगी नहीं आई बात समझ में? अवेट का मतलब दोस्त मेरे यही हो गया। देखो अगर अवेट का मतलब अभी तक नहीं आया समझ में, तो अवेट का मतलब सिंपल सा यही है, रुक जाओ चचा, रुक जाओ, टेंशन काहे बात के लिए रो, काहे बात की जल्दी है तुम्हें, है ना। अवेट का मतलब है रुक जाओ, मैं तब तक तुम्हें एक रिजोल्व प्रॉमिस रिटर्न नहीं कर देता तब तक मैं तुम्हें कहीं जाने नहीं दूंगा। मतलब ये लाइन बोल रही है, यहाँ पे मैं अवेट लगाता हूँ कि भाई साहब जब तक मैं ये जब तक रिटर्न नहीं कर देता, मुझे एक रिजोल्व या रिजेक्ट प्रॉमिस, रिजेक्ट को मैं काउंट नहीं कर रहा हूँ ना, रिजोल्व प्रॉमिस काउंट क्यों नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मैंने समझा ही नहीं, समझाऊंगा ना, कंफ्यूज नहीं होना। जब तक मुझे एक रिजोल्व प्रॉमिस रिटर्न नहीं कर देगा तब तक मैं कहीं जाऊंगा नहीं। और अवेट तुम्हारा यही है, अवेट रुक जाओ भाई साहब, है ना, ये वाली लाइन एग्जीक्यूट नहीं होगी, इसके अंदर का कोई कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। एग्जीक्यूट क्या होता है, कोई कोड एग्जीक्यूट ही नहीं होगा, ठीक है। अब तुम्हें देखो एक मस्त चीज दिखाता हूँ, तो ये समझ ले। देखो अब क्या करेगा, अब देखो एक्स इज नॉट डिफाइंड, गलती कर देता हूँ मैं सेलेक्ट करके, ठीक है। अब देखो स्टार्ट रुकेगा दस सेकंड रुकेगा, काउंट कर लो दस सेकंड है ना, सात हो होंगे, आठ सात छः पाँच चार तीन दो एक, ठीक है, आया एंड हेलो डेटा डेटा। अब ये डेटा डेटा कहाँ से आ रहा है, अगर तुम इसको नहीं लगाओगे ना तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो अब मैं बता दूँ तुम्हें इसका मतलब क्या होता है ना। अब ये देखो ये है इसका, इस इतने पार्ट को मैं हटा देता हूँ। अब मैं फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर रिटर्न एक्स ही कर देता हूँ, है ना, रिटर्न एक्स ही कर देता हूँ और मैं इसको, ठीक है, ध्यान से देखना, सारी चीज़ें समझेंगे, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं, कोई ऐसी जल्दीबाजी नहीं है, सारी चीज़ें समझेंगे ना, सारे केसेस क्या क्या हो रहे होंगे। अब सी एल जी वाई करोगे, है ना। अब हमारा कॉमन सेंस कहता है अभी तक जो हमने पढ़ा है, ठीक है, यहाँ पे तुम्हारा क्या आया होगा, एक तुम्हें ये मिला होगा हेलो करके, हेलो आया होगा, और यहाँ पे तुम एक्स रिटर्न करा रहे हो, मतलब तुम ये कहना चाह रहे हो कि मैं यहाँ पे ये रिटर्न करा रहा हूँ, तुम्हारा मतलब तो यही है, है ना, यही है। लेकिन निशांत भाई ने अभी थोड़ी देर पहले बात बताई थी, एसिंक फंक्शन क्या रिटर्न कराता है, हमेशा एक प्रॉमिस रिटर्न कराता है। तो मतलब तुम निशांत भाई ये कहना चाह रहे हो ये एक प्रॉमिस रिटर्न कराएगा, एक प्रॉमिस ऑब्जेक्ट रिटर्न कराएगा जिसके अंदर हेलो होगा और जो कि फुलफिल होगा या फिर रिजोल्व होगा ना, रिजोल्व होगा। और यहाँ पे आके तुमने वाई, ये वाई क्या प्रिंट करेगा, स्टार्ट के बाद क्या प्रिंट, हाँ देखो स्टार्ट के बाद ये प्रॉमिस पेंडिंग प्रिंट हुआ, क्यों प्रिंट हुआ मैं बताता हूँ ना, मैं क्लियर करता हूँ पहले तुम्हें थोड़ा सा दिखाता हूँ। हाँ देखो ये वाई है, वाई है, देखो वाई, ये वाई प्रिंट हो गया। अब ये वाई एकदम से प्रिंट क्यों हुआ, इसके पीछे का रीजन क्या, इसका, इसका आउटपुट बताओ मुझे, इसका ये मतलब कैसे आया ना, इसको डिबग करो थोड़ा, इसको डिकोड करो कैसे हुआ ये, कुछ प्रिंट नहीं होगा। मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ दोस्त, मैं बताता हूँ। ये ना ये चीज़ प्रिंट हुई, ये ये चीज़ प्रिंट हुई, ये वाली चीज़ यहाँ। तो अब तुम यकीन नहीं मानोगे, देखो सी एल जी एंड, अब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना दोस्त क्या होगा, है ना, ध्यान से देखना क्या होगा। हम मैं क्या तुम्हें मैं क्या समझा रहा था, ये सारा चीज़ समझा रहा था, लेकिन तुम ये सारी चीज़ ऑटोमेटिकली इसके थ्रू समझ रहे हो। मैं तुम्हें डिफरेंट एग्जाम्पल समझा रहा हूँ ना, इसके थ्रू समझ रहे हो। स्टार्ट एंड, और ये रिटर्न करेगा, अभी अभी कुछ होगा नहीं, लेकिन देखना कुछ होगा नहीं रिटर्न, पता है मुझे, ठीक है। अब मैं बताता हूँ, तुमने यहाँ पे ये लाइन लगाई, ठीक है, कैसे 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 काम चल रहा है ना, कैसे हमारा कंट्रोल एक दूसरे मतलब जा रहा है ना इधर उधर, कैसे हो रहा है। फन वन पे आया, फन वन पे यहाँ गया, ये वाली लाइन प्रिंट करी, यहाँ पे इसने यहाँ पे गया है और यहाँ पे await लिखा है, ठीक है। await का मतलब रुक जाओ जब तक तुम रिटर्न नहीं कर देते मुझे, जब तक तुम रिजोल्व एक प्रॉमिस कर नहीं देते, ठीक है, ये वाली चीज़ है। तो यहाँ पे गया ये, यहाँ पे जाके देखा, ठीक है, इसने लिखा दस सेकंड का टाइम है दोस्त, क्या है, दस सेकंड का टाइम है। देखिए लेकिन क्या ये रिटर्न तो यहीं हो जाता है ना, लेकिन देखो ये वेट करेगा जब तक इसके अंदर का सारा कोड एग्जीक्यूट नहीं हो जाता। ये भाई साहब वेट करेगा जब तक इसके अंदर का सारा, इंक्लूडिंग ये तुम्हारे वेब एपीआई वगैरह, ये तो खास बात है है ना, वरना तो नेक्स्ट लाइन पर आ जाता है, लेकिन नहीं, यहाँ पे await लिखा है तो await वेट करेगा, लेकिन await वेट करेगा, लेकिन JavaScript कहती है भाई साहब तुम वेट करो या मत करो, मैं किसी का वेट नहीं करूंगी, मैं तो अपना कोड एग्जीक्यूट कराऊंगी जो मेरे पास सिंगल थ्रेड है, तुम अपना देख लो, है ना, रुकते रहो, साइड में रुक जाओ। await कहता है मैं वेट करूंगा, लेकिन JavaScript कहती है मैं किसी का वेट नहीं करूंगी, मैं कोड एग्जीक्यूट कराऊंगी, ठीक है। तो कैसे होगा, ये await वेट करेगा, JavaScript को पता है भाई साहब इसको टाइम लगने वाला है, मैं इसके चक्कर में अपने दूसरे जो चीज़ें हैं उनका एग्जीक्यूशन क्यों ख़राब करूं, ठीक है। तो ये यहाँ कहेगी JavaScript बोलेगी तुम अपना आराम करो, जब तुम अपना प्रॉमिस प्रॉमिस रोल रिजोल्व वगैरह करके ले आओ बता देना, मैं आ जाऊंगी दोबारा एग्जीक्यूट करा दूंगी, ठीक है। JavaScript ये इतना कह के इस फंक्शन से बाहर आ जाती है और ये वाली लाइन प्रिंट कराती है। इसके नीचे जितना भी कोड होगा एक्स वाई जी पहले वो प्रिंट होगा, शर्त ये होनी चाहिए कि वो क्या होना चाहिए, वो भी तुम्हारा एक एसिंक होना चाहिए, अगर सिंक मतलब गलत बोल रहा हूँ, वो भी तुम्हारा क्या होना चाहिए, एक सिंक्रोनस कोड होना चाहिए, तो वो सबसे पहले वो वाला कोड प्रिंट होगा, है ना, वो वाला। फॉर एग्जांपल मैं तुम्हें दिखाता हूँ, देखो ध्यान से देखना ना, ध्यान से देखना, मज़ा आएगा तुम्हें। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ ये हो गया, एक फॉर लूप लगाता हूँ, ठीक है, let I equals to zero, I is greater than एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। ये देखो ध्यान से देखना ना, ध्यान से देखना, और इसके अंदर लिख देता हूँ प्रॉमिस रिजॉल्व्ड, ठीक है। अब ये देखो इस कोड का एग्जीक्यूशन क्या होगा, ये स्टार्ट आया, देखो एंड वन यहाँ पे आ गया। अब तुम्हारे फॉर लूप चल रहा होगा, कुछ देर चलेगा, है ना, कुछ देर चलेगा, लंबा फॉर लूप लगाया मैंने ना, कुछ टास्क और एंड टू आया। अब एंड टू के बाद ये तुम्हारा अब ये प्रॉमिस रिजोल्व हो गया, है ना, प्रॉमिस रिजोल्व हो गया। अब मैं तुम्हें ना ये एग्जाम्पल लेके चलता हूँ कहाँ पे, एक बार तुम्हें दिखाता हूँ, है ना, आओ चीज़ें कैसे कैसे वर्क कर रही है। देखो तुम्हें सारे एंगल दूंगा मैं, सारी चीज़ें दिखाऊंगा कि हाँ चीज़ें कैसे कैसे वर्क कर रही हैं। इवेंट विजुअलाइजर, इवेंट लूप, सही है दोस्तों, सही है, आ रही है कि नहीं आ रही चीज़ें समझ में, ये बताओ। ये तो कल वाला है, अरे रन क्यों करा दिया मैंने, हाँ ठीक है, रन करा दिया। देखो ध्यान से देखो कैसे कैसे चीज़ें होंगी। Fail to run script due to syntax error, कहाँ है भाई सिंटैक्स एरर, हमने सिंटैक्स एरर लिख दिया क्या, पता है तुम्हें कहाँ है सिंटैक्स एरर? प्रोबेबली, प्रोबेबली <laughs> देखा ना, देखा भाई कुछ और भी है सिंटैक्स एरर। क्या सिंटैक्स एरर है?
ये तो नई चीज़ है भाई साहब, ये तो नई चीज़ है। ये await बता रहा है कि सिंटैक्स एरर है, क्या सिंटैक्स एरर है यार, बताओ ना भाई कहाँ है सिंटैक्स एरर। सही है, हमने ये कॉल करा, ये आया, स्टार्ट करा, प्रो का वेट करा, प्रॉमिस रिजॉल्व करा, रिटर्न एक्स कर दिया। अगर ये कर दूँ, ये तो कोई बात नहीं है भाई साहब। तुम्हें कहीं दिख रहा है सिंटैक्स एरर है? हमने वही कोड उठा के यहाँ पे कॉपी पेस्ट किया है। ये async फंक्शन का तो नहीं सिंटैक्स एरर? मुझे तो नहीं लगता भाई, मुझे नहीं लगता। और पता नहीं भाई, ये अलग ही है। अब चल जाएगा, देखो देखो चल रहा है, अब चल रहा है। अब कहाँ चल रहे हो भाई ये? ये async, async सपोर्ट नहीं करता क्या? ये async सपोर्ट नहीं करता क्या? async फंक्शन नहीं चला सकता हो क्या मैं इसमें? हैं? अगर मैं इसमें async फंक्शन चलाना चाहूँ, async फंक्शन नहीं चला सकता क्या? कहने का मतलब तुम्हारा ये है क्या यार, async फंक्शन नहीं चला सकते इसमें हम। ठीक है चलो कोई बात नहीं, है ना। हम देखो यहाँ पे समझ लेना कैसे काम कर रहा है, मैं बताता हूँ। ये देखो मैंने क्या बोला था, JavaScript वेट नहीं करती किसी का, है ना। भाई साहब तुम काम कर रहे हो अपना, करो साइड में हट के, लेकिन मैं अदर जो एग्जीक्यूशन के लिए बचे हुए हैं ना उनको पहले एग्जीक्यूट कराती हूँ, देन तुम्हारे पास आऊँगी। तो JavaScript ये कराती है, फिर ये एग्जीक्यूट कराती है, फिर ये कराती है। अब देखेगी JavaScript नीचे कोई कोड बचा नहीं है एग्जीक्यूशन के लिए, वापिस जाएगी भाई साहब हो गए तुम, ये अभी वेट है, वेट है तो मैं चलो वेट कर लूँ। अब जब कोई कोड ही नहीं बचा तो JavaScript क्या एग्जीक्यूट कराएगी, है ना। तो वो भी वेट कर लेगी इसके साथ। तो जब ये चीज़ हो जाएगा तो ये प्रिंट होगा, और देन फिर तुम्हारा await आ गया तो वो चीज़ प्रिंट होगी। ऐसे ऐसे करके तुम्हारा काम चल रहा है दोस्तों, ठीक है। ऐसे ऐसे करके तुम्हारा काम चल रहा है। अगेन मैं वापस जाता हूँ, इसको तुम देख लेना ना, स्क्रीनशॉट ले लेना, पीछे आके मैं इसको का, ठीक है। अब देखो वाई है, अब डॉट देन करके तुम इसको क्या करा सकते हो, हमने ये वाला सिंटैक्स तो देखा था, आएगा ये वाला भी, हाँ ये तो ये था, है ना। ये देखो ये तो ये था फन वन, ठीक है। रिटर्न डेटा कर रहा था मैं, ठीक है, ये ये कर देता हूँ, ये वाली लाइन हटा देता हूँ और रिटर्न एक्स कर देता हूँ, ठीक है। तो तुम एक्स को ये रिटर्न एक्स का करेगा, ये रिटर्न भी एक्स क्या होगा, एक प्रॉमिस होगा, है ना, एक प्रॉमिस होगा। तुमने ये चीज़ देखी है ना, ये चीज़ देखी है, देखो ये स्टार्ट हुआ, स्टार्ट के बाद अभी एंड लिखा हुआ आएगा, एंड के बाद तुम्हारा डेटा आ जाएगा, वो स्टार्ट एंड और डेटा, सही है। तो तुम्हारा देखो अगर मैं यहाँ पे एक चीज़ें निकाल लूँ, मतलब कि हाँ कंक्लूजन क्या है async फंक्शन से, है ना। अभी ऑल्दो मैंने एग्जांपल नहीं देखा जो मैं अभी फूड ऑर्डरिंग वाला था, ठीक है। तुम्हें लिखने का चीज़ आसान मिलेगा, है ना, मतलब लिखने का मतलब लिखने का जो syntax होगा वो बहुत ईजी होगा, उसको तुम अभी थोड़ा सा और अच्छे से समझ जाओगे कि जब मैं तुम्हें एग्जाम्पल समझाऊंगा। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ ये है कि तुम्हारा async फंक्शन होता है, ठीक है, और await होता है। तुम बिना async के await यूज़ नहीं कर सकते, एरर आ जाएगा तुरंत, कि भाई साहब तुम हमेशा ध्यान से सुन लो, ये एरर भी पढ़ लो कि expression are only allowed within async function at the top level of module, ठीक है। डिड यू मीन, देखो क्या, did you mean to mark, अब क्विक फिक्स लिखूं भाई, ये नहीं करूंगा मैं। देखो did you mean to mark this function as async, तो ये पूछ रहा है कि भाई साहब क्या तुम्हारा मतलब है async फंक्शन है, मतलब वही कि इसका मतलब ये है कि तुम await का यूज async के बिना नहीं कर सकते, ठीक है। कभी ये समझो कि भाई मैं async के बिना await का यूज कर लूँ ना, async होगा तो ही await होगा, ठीक है। एग्जिस्टेंस await का मतलब तभी है जब तुम्हारा async है, ठीक है, सही है। और ये async है, तुम async का यूज़ कर सकते हो, जैसे तुमने async लगाया वो एक प्रॉमिस रिटर्न करने लग जाएगा, दैट्स इट, ठीक है। ये चीज़ आ गई समझ में, ये चीज़ आ गई। तुम्हें मुझे बस दो वर्ड समझाने थे, async await क्या होता है, अच्छे से तुमने इसकी नॉलेज ले लिया ना, कुछ चीज़ें देख ली हैं, कुछ चीज़ें अभी देखने वाले हैं, सही है, सही है कि नहीं सही है, सही है, आ गई चीज़ें समझ में, ओके जी ओके, सही है। अगर मैं तुम्हें एक मस्त सी चीज़ दिखाऊँ, फॉर एग्जाम्पल ये हुआ, मैं इसको रिटर्न कराऊँ, है ना, मैं भी देखता हूँ मज़ा आएगा, ठीक है। रिटर्न करा रहे हैं हम ये वाली चीज़, है ना। अब ये, अब देखो await has no effect type of this expression. अब देखना क्या हुआ, ये तुम्हारा एक तुम सीधा टाइम आउट रिटर्न करा रहे हो ना, टाइम आउट रिटर्न करा रहे हो, बेसिकली इसको कहीं स्टोर भी कर सकते हो। और आर ई एस एल ओ क्या होता है, सी एल जी कर देते हैं ना, सी एल जी भी नहीं होता है तो कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। अब इसने वेट बता रहा, तुम लगाओ मत लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब हम कुछ चीज़ एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं ना, कुछ एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं। वो भाई साहब एक्सपेरिमेंट क्या है मैं बताता हूँ, एक्सपेरिमेंट क्या है। रिटर्न विटर्न एक्स मत कराओ, इस पार्ट को हटा दो, है ना, हाँ एंड और ये चीज़ है, ध्यान से देखो, यहाँ तो एक्स का बनाने में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। स्टार्ट हुआ, ध्यान से सुनना, स्टार्ट हुआ, स्टार्ट हुआ, तुरंत एंड हो गया। यहाँ पे, यहाँ पे देख रहे हो तुम, वेट वेट नहीं करा, await नहीं करा, हेलो प्रिंट हो गया। तो तुम मतलब समझ रहे हो चचा, मतलब समझ रहे हो मेरे दोस्त कि भाई साहब अगर तुम्हारे पास प्रॉमिस है तभी ये काम करेगा। तो वो तो ऑब्वियसली बात है ना कि अगर प्रॉमिस के साथ करा रहे हो तभी ये चलेगा, वरना नहीं। तो देखो इसने इसको लाइन को छोड़ दिया कि भाई साहब ठीक है, तुम मुझे पागल बना रहे हो वेट लगा के, तुम्हारा एक्चुअली सेट टाइम आउट वाला सीन है, प्रॉमिस प्रॉमिस का तुम यूज़ कर नहीं रहे हो और तुम्हारा पागल बना रहे हो कि हम यहाँ रुक जाए, हम ऐसे रुकेंगे नहीं, ठीक है। तो वो चले कोड ये इस वाली लाइन को पीछे छोड़ गया। अब देखो ये वही वाला चीज़ है, है ना, ये ये तुम्हारा जो मैंने बोला था ना async टा, async टास्क है, लेकिन ये साइड हट गया, समझ रहे हो, इसको साइड कर दिया कि तुम अपना बाद में आना, पहले मैं अगली लाइन करा लेता हूँ। लेकिन जैसे तुम्हारा अगर प्रॉमिस वाला सीन है, कौन सा वाला सीन है, ये वाला सीन है, है ना, ये वाला सीन है, इस केस में बाकायदा रुकेगी लाइन, यहाँ पे आगे की चीज़ें तभी एग्जीक्यूट होंगी, उसके बाद नहीं, उसके पहले नहीं होंगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने देख ली, इफ एंड बट जो जो चीज़ें सही है ना। अब इसको मैं कंप्लीट कराऊँ या इसको खुद कर लोगे, कैसे कैसे, यहाँ पे रुकेगा, रुक गया, ये तुम्हें दे रहा है, ठीक है। ये क्या देगा, हेलो देगा, हेलो आएगा, हेलो इसके अंदर आएगा सीधा। तुम यहाँ पे हेलो प्रिंट भी करा सकते हो, रिटर्न भी करा सकते हो। अगर तुम यहाँ पे एक्स रिटर्न कराओगे तो अगेन एक प्रॉमिस प्रॉमिस भेजेगा। अब तुम प्रॉमिस को कंज्यूम कैसे कर सकते हो, डॉट देन लगा के।
इतनी चीज़ है। अब हम क्या करते हैं, ये हमारा अभी तक का कोड था। अब मैं इस कोड को कॉपी करता हूँ, किसको कोड को कॉपी करता हूँ, इतने कोड को कॉपी करता हूँ, फोर्टी टू का ये रहा, इस कोड को कॉपी करता हूँ और तुम्हें मैं दिखाता हूँ कि हाँ कि कैसे तुम इसको शॉर्ट बना सकते हो, है ना। फोर्टी थ्री का ये रहा, ये कोड लिखा है, इसको तुम्हें शॉर्ट बनाना है ना, इसको शॉर्ट बनाना, इसको मैं क्या करता हूँ, ऐसा कर देता हूँ कमेंट, ठीक है। तुम्हें सबसे पहले चाहिए एक async फंक्शन। अब तुम बोलोगे भाई साहब मुझे इसको भी शॉर्ट बनाना है ना, इसको भी शॉर्ट बनाना है, तो यार तुम देखो इसको शॉर्ट नहीं बना सकते। अच्छा क्यों नहीं बना सकता? अब ये कोड कितना भी बड़ा हो सकता है, डिपेंड करता है तुम्हारा क्या बिजनेस लॉजिक है ना, कितनी चीज़ें तुम यूज़ कर रहे हो, कितने वैलिडेशन लगाओ, मतलब काफ़ी चीज़ चीज़ें हो सकती हैं। इसको तुम ऐसा शॉर्ट नहीं कर सकते कि हम इसको मुझे शॉर्ट करना है ना, इसको शॉर्ट करके दिखाओ, इसको दो लाइन में करके दिखाओ तो मानूँ मैं। मैंने कहा यार हम ये वाला कॉन्सेप्ट पढ़ ही नहीं रहे है ना, हम पढ़ रहे हैं promises, callback hell की प्रॉब्लम, inversion of control हमने सोल्व किया, सही है। और हम यहाँ क्या कर रहे हैं, अभी हमने promise chaining को सोल्व करेंगे, ठीक है। ये तुम्हारा कितनी लाइन में आ रहा है, सिक्सटी सिक्स से लेके ग्यारह लाइन में आ रहा है, ठीक है। ग्यारह लाइन से देखते हैं कितनी लाइन में हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। आ जाओ मेरे साथ आ जाओ। कैसे करेंगे, async फंक्शन यूज करना है, async फंक्शन यूज कर लिया, ठीक है। फन वन क्या लिख देता हूँ, ठीक है, फन वन में लिख देता हूँ मैं, आ, इस फंक्शन का नाम क्या दूँ, नाम देता हूँ, क्या नाम दूँ, फन वन तो दे रखा होगा, मैंने दे रखा है फन वन भाई। ऑल दो फन वन की यहाँ पे कोई औकात नहीं है, उसके इसके अंदर ही औकात है, बट स्टिल मैं इसको नाम दे देता हूँ। ये तो नाम नहीं दे सकता हूँ, पहले कुछ नाम देना पड़ेगा मुझे, कुछ खाने पीने से देना है, ठीक है। यहाँ पे सर्च फूड ऑर्डरिंग है, फूड ऑर्डर, फूड ऑर्डर ही दे देते हैं ना, फूड ऑर्डर, ठीक है। और यहाँ पे मैं फूड ऑर्डर को ऐसे कॉल कर लूँगा, है ना, फूड ऑर्डर उसके अंदर भेज दूँगा मैं, आज कढ़ाई पनीर खाते हैं, कढ़ाई पनीर, ठीक है, एन ज़्यादा हो गए, ठीक है, कढ़ाई पनीर तुमने मंगा लिया, ठीक है। यहाँ पे तुम ऐसा आइटम या फूड करके रिसीव कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, रिसीव कर लिया तुमने, बहुत बेहतरीन, ठीक है। अब क्या कर सकते हो तुम, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। अब तुम्हें क्या करना है, लेट, ठीक है, आर ई एस वन, यहाँ पे तुम कुछ भी नाम रख सकते हो, मैं तुम्हें समझाने के लिए आर ई एस वन मतलब जो भी रिजल्ट आएगा पहले फंक्शन में से। पहला फंक्शन कौन सा है तुम्हारा, सर्च फूड। अब देखना, await लगाओगे, सर्च फूड करोगे और उसके अंदर तुम क्या भेज रहे हो, आइटम, आइटम भेज दो, ठीक है। अब देखना सी एल जी करके आर ई एस वन क्या मिलेगा तुम्हें, ठीक है, आर ई एस वन क्या मिलेगा, ध्यान से देखना। पहले मैं इसको क्लियर करता हूँ, मिल गया तुम्हें वैसे, मैं और तुम्हें दिखाता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना क्या मिला, कढ़ाई पनीर मिला, ठीक है, कढ़ाई पनीर मिला, सही है। एक लाइन इसमें प्रिंट नहीं हो रही है, है ना, एक लाइन प्रिंट हो भी रही है कि नहीं, हाँ प्रिंट होनी चाहिए, एक्चुअली वो हो नहीं रही होगी। देखो सर्चिंग स्टार्ट फॉर कढ़ाई पनीर, है ना। अब तुम्हें आइटम में मिला कढ़ाई पनीर और डेटा जो है लिस्ट ऑफ कढ़ाई पनीर, ठीक है। मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। अब देखना तुम syntax कितना छोटा बनता जाएगा, ठीक है। अब ये इसको तुम हटा देते हैं ना, लेट आर ई एस टू ले लेते हैं आर ई एस टू ले लेते हैं, है ना, रिजल्ट टू। अब तुम्हें कौन सा फोर अवेट लगाना मत भूलना दोस्त, एक प्रॉमिस है, प्रॉमिस है, प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, अवेट का ज़रूरी है मतलब, है ना, अवेट ज़रूरी है, अवेट ज़रूरी है, सही है। आर ई एस तुमने ये लिखा, अब तुम्हें क्या करना है, ऑर्डर फूड पे करना है ना, तो ऑर्डर फूड पे जाओ। अब ऑर्डर फूड के अंदर तुम क्या क्या पास कर रहे हो पहले देख लो, एक आइटम ही पास कर रहे हो। अब आइटम कहाँ से निकालेंगे, है ना, ये आर ई एस वन क्या मिल रहा है तुम्हें, देखो एक ऑब्जेक्ट मिल रहा है ना, ऑब्जेक्ट में आइटम ये है, है ना, तो हम कैसे निकाल सकते हैं आइटम, बहुत ईजी है। आर ई एस वन डॉट इसके अंदर एक आइटम है, ठीक है, आइटम ऐसे भेज देंगे, ठीक है। लेट आर ई एस थ्री कर लो, है ना, R E S three await. अब जो भी तुम्हारा क्या है पेमेंट, है ना, पेमेंट तुम्हारा क्या है अभी देखते हैं। और इसमें तुम क्या क्या पास कर रहे हो, ये ऑर्डर फूड है, ठीक है, पेमेंट में तुम आइटम पास कर रहे हो और आईडी पास कर रहे हो, ठीक है। और आर ई टू मतलब आर ई एस टू क्या रिटर्न करा रहा है तुम्हें, अगेन ये चीज़ एक आईडी और एक आइटम रिटर्न करा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे तुम क्या पास कर रहे हो, आइटम और आईडी, है ना, पहले में आइटम है तो R E S two dot item, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है, R E S two dot I D, और काम तुम्हारा बन चुका है। अब तुम इसको करा लो C L G R E S three, है ना, तो C L G R E S three. अब देखो तुम्हारा बन के तैयार है। सर्चिंग स्टार्ट फॉर कढ़ाई पनीर, ठीक है, सेलेक्ट कढ़ाई पनीर, ठीक है दोस्त। और फिर आएगा तुम्हारा payment starting for kadai paneer with I D number, ऐसा ऐसा करके। और एक चीज़ नहीं आई इसमें, है ना, ट्रू आ गया हमारा ऑर्डर फूड तो आया ही नहीं। तुम ध्यान से देख सकते हो, तुम्हारा एक कढ़ाई पनीर के बाद तुम्हारी ये वाली चीज़ कहाँ है, okay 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 okay, ये order created successful with ID number this. तो आई थिंक सो हमें इसको कहाँ कराना पड़ेगा, इसको यहाँ तुमने सर्च फूड किया, जैसे तुम्हारा ये रिटर्न करे तो तुम ये करा दो आर ई एस टू, है ना। ये चीज़ें तुम्हें थोड़ा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ऐड करनी पड़ेंगी, ठीक है। ये वाली चीज़ यहाँ पे कंसोल की, हाँ ऑर्डर क्रिएट हो गया। अच्छा तुम्हें ये चीज़ यहाँ की नहीं करानी तो तुम्हें एक चीज़ और बताता हूँ मैं, ये चीज़ तुम कहाँ भी करा सकते हो, ये चीज़ तुम रिटर्न करने से पहले भी करा सकते हो ना, ऑर्डर क्रिएटेड विद आईडी ऐसा, ये भी एक तरीका है ना, ये भी एक तरीका है, ठीक है। यहाँ करा लिया तुमने और अब चला के देखते हैं, आईडी इज़ नॉट डिफाइन, कहाँ पे आईडी नॉट डिफाइन है, चला सर्चिंग स्टार्ट फॉर कढ़ाई पनीर, ठीक है, सेलेक्ट कढ़ाई पनीर, ठीक है, पेमेंट स्टार्टिंग, देखो order created successful with ID number, ठीक है, पेमेंट स्टार्ट हो जाएगा। अब आएगा तुम्हारा ट्रू, अब ट्रू आ रहा है, एक पर्टिकुलर मैसेज नहीं आ रहा जो ये आता है console payment is successful with status this, है ना। तो अब देखो इसको कहाँ से करा सकते हो, इसको तुम यहाँ भी प्रिंट करा सकते हो। देखो तीन तरीके बताऊंगा तुम इसको प्रिंट कराने के, इसको तुम यहाँ भी प्रिंट करा सकते हो, ठीक है। आर ई एस के अंदर एट द एंड क्या आएगा तुम्हारा स्टेटस जो भी है ट्रू, ठीक है। ये देखो सेम चीज़ आ रही होगी, क्लियर करो, देखो उस सेलेक्ट कढ़ाई पनीर है ना, कंटिन्यू है ये, मैंने क्लियर कर दिया था।
ठीक है, अब आ जाएगा पेमेंट सक्सेसफुल विद वो जो जो चीज़ है, है ना। ये देखो पेमेंट सक्सेसफुल ट्रू, ठीक है। एक तरीका ये हो गया, इसको मैं कमेंट कर देता हूँ, ठीक है, सारे तरीके बताऊंगा। इसको कॉपी करता हूँ, इसको कॉपी करने से पहले तुम यहाँ पे रिटर्न करा रहे हो ना, मतलब रेस्पॉन्स भेज रहे हो। अगर तुम रेस्पॉन्स भेजना चाहो भेज दो, अदरवाइज तुम यहाँ भी करा सकते हो ये वाली चीज़ स्टेटस, है ना। ये देखो select kadai paneer, payment starting for kadai paneer with ID number this, सही है दोस्त, ठीक है। Payment successful with status true, ठीक है। एक तरीका ये देख लिया तुमने, सारे तरीके दिखाऊंगा, टेंशन नहीं लेने का भाई, है ना। तुम क्या करा सकते हो, यहाँ पे रिटर्न करा दो आर ई एस थ्री, रिटर्न कराओगे तो तुम्हें यहाँ पे इसको डॉट देन करके यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि एक प्रोमिस है ना, प्रोमिस को कंज्यूम करना पड़ेगा। फिर तुम इसको ऐसे करके ऐसे करके हमने एरो फंक्शन बना लिया, यहाँ पे तुम ऐसे स्टेटस करके रिसीव करोगे और ये वाली सेम लाइन टीपो यहाँ से और सेम लाइन टीप के यहाँ करा दो। तो तुमने एक ही चीज़ को तीन तरीके देख लिए हैंडल करने के। ये देखो सर्चिंग स्टार्ट हो कढ़ाई पनीर, ठीक है, सेलेक्ट कढ़ाई पनीर, ठीक है, order created successful with ID number this, payment starting for kadai paneer, और अब आ जाएगा पेमेंट इज सक्सेसफुल, ठीक है। ये देखो मस्त एकदम आ रही थी सब, तो यहाँ भी करा सकते हो, अगर तुम्हें चीज़ों को पता है तो तुम कहीं भी करा सकते हो, यहाँ भी इसको ऐसा करके भेज सकते हो। सही है तो सही है कि नहीं है ये बताओ। ये अब तुम एक चीज़ देख लो, है ना, एक चीज़ देख लो, ध्यान से देखो, ध्यान से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली सीन नहीं है। इसको तुमने यहाँ भी कराना है, यहाँ भी कराना है, लेकिन तुम देखो ये कोड देखो कितनी लाइन में आ गया, छः लाइन में आ गया, है ना। ये कोड देखो, समझ रहे हो, समझ रहे हो कौन सा ज़्यादा readable है ये बता दो, है ना। अब तुम बोलोगे यहाँ पे मैंने प्रॉमिस का लगाया था, ये कितनी लाइन में आ गया, ये भी उतनी लाइन में है ना, छः सात लाइन में है, मतलब बराबर है ये और तुम्हारा ये, है ना। यहाँ पे देखो एक लाइन एक्स्ट्रा है, बस बराबर है, ठीक है, बराबर है, ठीक है। तो मेरी बात सुनो दोस्त, मोर readable कौन है जिसको तुम अच्छे से मैनेज कर सकते हो, अच्छे से रीड कर सकते हो, ये बताओ। अच्छे से मैनेजेबल, अच्छे से readable कौन है? दिख रहा है कितना अच्छा है। अवेट, async await लगाया, यहाँ रुकेगा, यहाँ पे तब तक नहीं जाएगा दोस्त, है ना, यहाँ पे तब तक नहीं जाएगा, ध्यान से देखना, यहाँ पे तब तक नहीं जाएगा जब तक ये चीज़ तुम करा ना दो, ठीक है दोस्त। सही है, सही है, सही है। आ रही है कि नहीं आ रही? आ रही ही है कि नहीं आ रही है समझ में चीज़ें आ रही होगी, ठीक है, आ रही होगी। अब देखो तुम अगर await keyword नहीं लगाना ना, यहाँ तुम फॉर एग्जाम्पल मैं await keyword नहीं लगाता हूँ, क्योंकि तो अगर तुम्हारे फंडामेंटल क्लियर है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो तुम क्या करोगे, यहाँ पे दो दो देन लगाओ, है ना, ध्यान से देखो, दो देन लगाओ, ठीक है। इसके अंदर आइटम ये जो भी मान लो, क्या लूँ, आइटम ही ले लेते हैं ना, आइटम आइटम बहुत परेशान हो गए, फू ले लेते हैं ना, फू, ठीक है, ऐसा करके रिटर्न फू करा दो, वही चीज़ है दोस्त, वही चीज़ है, वही चीज़ है, वही चीज़ है। यहाँ await लिखा था, अब ये फू कहाँ आ जाएगा, ये फू इसके अंदर आ जाएगा, ये चीज़ यहाँ हो जाएगी। सॉर्टेड है मामला। अगर तुम्हें एकदम तुम्हारे बेसिक्स क्लियर है, सारी चीज़ें सॉर्टेड है सच्ची। ये तुमने await लगाया था, तुम बोलोगे await नहीं लगाना, मत लगाओ await, क्या कहाँ दिक्कत ले रहे हो, है ना, कहाँ दिक्कत ले रहे हो। ये वाला syntax यूज़ कर लो, ये वाला syntax यूज़ कर लो, समझ में आना चाहिए। अब देखो तुम्हारे await ने कितना काम बचाया दोस्त, तुम, तुम ये देखो ना await ने कितना काम बचाया। Await ने ये इतना सारी चीज़ें हटाई और await ने बोला भाई तुम टेंशन मत लो, मैं ये लगाता हूँ, सॉर्टेड है मामला, सॉर्टेड है, ठीक है, बस ये चीज़ है, बाकी बात खत्म। भैया देखो इतना सा था इस लेक्चर में, ठीक है। तुम्हें होप सो async await अच्छे से समझ में आ गया होगा ना, async await अच्छे से समझ आ गया होगा। हमने सारे एग्जाम्पल देखे, अगर तुम्हारा फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन एकदम ओपन है, तुम बेहिचक बेहिचक जो भी होता है जाओ कमेंट सेक्शन में पूछो। लेकिन मैं तुम्हें रिकमेंड करूंगा कि तुम जाओ डिस्कॉर्ड पे, डिस्कॉर्ड पे अपना डाउट रेस करो, है ना, हम बातचीत करेंगे, डाउट को सोल्व करेंगे और एकदम मस्त करके सारी चीज़ें समझ लेंगे कि हाँ कैसे कैसे तुम्हारा डाउट आ रहा था, क्यों आ रहा था, कैसे क्या और क्या कर सकते हैं, सही है। तो अभी मैं तुम्हें यही सजेशन दूंगा कि अगर तुम देखो कमेंट में भी लिखोगे ना, अगर कोई बड़ा डाउट हो तो मैं तुम्हें यही बोलूँगा कि भाई डिस्कॉर्ड पे जाओ, ठीक है। तो डिस्कॉर्ड पे जाना तुम्हें तब भी पड़ेगा, तो पहले तुम डिस्कॉर्ड पे कनेक्ट हो जाओ, वहाँ पे जो भी है डाउट वहाँ पता कर लो। अगर चीज़ें समझ में नहीं आ रही है ना और आ रही है या फिर कैसा भी है, ठीक है, तो तुम्हें एक मुझे फीडबैक भी दे सकते हो हाँ कमेंट में कि ऐसे ऐसे चीज़ें समझ में आ रही है नहीं आ रही है, जैसा भी है ना, कर सकते हो मामला पानी। सही है दोस्तों, अभी देखो हमारा ना प्रॉमिस का मामला पानी खत्म हो गया, ठीक है। async await समझ लिया, कैसे कैसे हम syntax को छोटा करके यहाँ ले आए हैं async await पे, ठीक है। अब हम प्रॉमिस से रिलेटेड कुछ फंक्शन समझेंगे, है ना। फॉर एग्जांपल देखो ये है, ठीक है, प्रॉमिस देखो डॉट ऑल क्या होता है ना, डॉट ऑल क्या होता है इसको हम देखेंगे, ठीक है। ये थोड़े थोड़े रिजेक्ट क्या होता है, ये रिजेक्ट रेस क्या होता है, रिजेक्ट क्या होता है, रिजोल्व क्या होता है, सही है। ये डॉट then तुमने अच्छे से देख ही लिया है ना, डॉट then. तो ये इन फंक्शन को भी देखेंगे, पूछ सकता है कोई क्वेश्चन तुमसे, अगर पूछ सके, मतलब कोई अगर क्वेश्चन पूछना चाहे तो मुझसे पूछ सकता है ईजिली, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो हम क्या करेंगे, ये क्वेश्चंस को अच्छे से करेंगे, सही है, कि हाँ कैसे कैसे चीज़ें होती हैं कैसे नहीं। फिर उसके बाद हमारे पास एक फैच करके होती है चीज़, है ना, फैच एपीआई, जिसके थ्रू हम फैच कर सकते हैं कोई भी एपीआई में से डेटा, वहाँ पे तुम्हारी ये चीज़ क्लियर होने वाली है, सही है। फिर जहाँ तक मेरा नहीं अभी एक हाँ फैच एपीआई से पहले हम एरर हैंडलिंग देखेंगे, ठीक है, हम एरर हैंडलिंग देखेंगे, इसके बाद वही वाली चीज़ देखेंगे, फिर उसके बाद एरर हैंडलिंग, एरर हैंडलिंग के बाद फैच एपीआई, फैच एपीआई से फिर रिलेटेड प्रोजेक्ट करेंगे, फिर और ज़्यादा प्रोजेक्ट करेंगे, है ना, छोटे छोटे, और जिसमें H T M L C S S के मतलब तुम्हारा, अब देखो यार H T M L C S का मतलब क्या होता है, अगर तुम्हारा जे एस जोड़ दी तुमने ना H T M L C S से कि हाँ गुड लुकिंग तुम्हारा यू आई है ना, यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा हो रहा है, ठीक है। जैसे जे एस आई वहाँ पे तुम लॉजिक वाले काम करने लग जाते हो ना। अगर तुम्हारे देखो जो जितनी चीज़ें मैंने कराई हैं वो फंडामेंटल क्लियर है, तो तुम कोई सा भी लॉजिक क्रिएट कर सकते हो थोड़ा बहुत प्रैक्टिस के बाद, है ना। यहाँ तो तुम्हारे फंडामेंटल क्लियर हो गए, लेकिन तुम्हें लॉजिक करना है तो तुम्हें खुद से थोड़ा सोचना पड़ेगा, है ना। तुम जाओ जीपीटी पे जाओ, है ना, या फिर गूगल वगैरह पे जाओ, उससे पूछो कि मुझे प्रोजेक्ट दो अच्छे अच्छे जेएस से, तुम उसको सोल्व करना स्टार्ट करो। अगर तुमसे सोल्व भी हो रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं हो रहे हैं तो यार जाओ, कहाँ पे जाना है तुम्हें मैं बताता हूँ, तुम्हें डिस्कॉर्ड पे जाना है, ठीक है। वो पर्टिकुलर प्रोजेक्ट लेके, वो पर्टिकुलर अपना डाउट लेके कि यार मैं ना ये एक्स्ट्रा प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ, है ना, ये कहीं से देखा नहीं कुछ नहीं, ये मैं कर रहा हूँ और यहाँ पे मुझे डाउट आ रहा है, है ना दोस्त, यहाँ पे मुझे डाउट आ रहा है, तो क्या कोई यहाँ पे मेरा रिजोल्व कर सकता है? कोई करेगा तो उसका भी दिमाग खुलेगा, है ना। तुम ऐसे करके दूसरों की भी हेल्प कर सकते हो, है ना, दूसरों की भी हेल्प कर सकते हो, दूसरे तुम्हारी कर सकते हैं। और फिर अगर मैं भी हूँगा तो मैं भी, हम भी करेंगे मिलके साथ में प्रोजेक्ट, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके तुम कर सकते हो सारी चीज़ें। तुम्हारे पास है एक कम्युनिटी डिस्कॉर्ड पे, अभी है उसमें बीस पच्चीस लोग, लेकिन हाँ अगर तुम वहाँ पे डेली एक्टिव रहोगे, चीज़ें करोगे तो तुम्हारा ही फ़ायदा है दोस्त, है ना, एट द एंड तुम्हारा ही फ़ायदा है, सही है। फिर हम वो करने के बाद क्लासेस वगैरह पढ़ेंगे, ठीक है, ऑब्जेक्ट्स वगैरह थोड़ा सा हल्का हल्का पढ़ेंगे कि हाँ क्लासेस क्या होता है ना, ऊप्स के कॉन्सेप्ट थोड़े से, फिर तुम्हारा JavaScript खत्म, फिर रिएक्ट पढ़ेंगे, ठीक है। अब मेरा यार ये है कि मैं तुम्हारा जल्दी से ही ख़त्म कराऊँ, फिर रिएक्ट स्टार्ट कराऊँ, क्योंकि अभी काफ़ी सारी चीज़ें बची हैं। लेकिन हाँ ये है कि तुमने मेजोरिटी पार्ट सीख लिया ना, जो तुम्हारा बेस था। अभी कितने महीने मैंने अक्टूबर में स्टार्ट करा था, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फेब, ठीक है, पाँच महीने हो गए हैं, यकीन नहीं हो रहा मुझे भी, है ना, पाँच महीने हो गए हैं। पाँच महीने में हम ना पूरा बेस अपना पक्का कर लेंगे मस्त करके कि हाँ S T M L C S S पूरी की पूरी आती है, सही है। मैं पूरे कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ, अगर तुमने सारी चीज़ें देख रखी हैं, सारी चीज़ों के नोट बना रखे हैं, तो भाई तुमसे बड़ा राजा कोई नहीं है, सच्ची। तुमने सारी चीज़ें सीखी है इन डेप्थ, पक्की बात है, सच में पक्की बात है, तुमने सारी चीज़ें सीखी हैं इन डेप्थ, क्योंकि मुझे पता है ना, फिर मैंने भी उसी प्रकार से पढ़ाया है कि हाँ तुम्हें आती हैं सारी चीज़ें, सही है तो सही है, बड़े एकदम मस्त समझ में आ गई चीज़ें। तो यार देखो अब मिलता हूँ मैं तुमसे देखो नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। इसको रिवाइज करो अच्छे से, async await क्या होता है, तुम्हें सारे कॉन्सेप्ट मैंने बता दिए कि हाँ ऐसे करके हम await का यूज़ करते हैं, ये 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 है ना, ये वाली चीज़ें। अब हाँ देखो ये थोड़ा ना स्लो हो सकता है क्योंकि यहाँ पे देखो रुक रहा है, बाकायदा रुक रहा है चीज़ें, बट हाँ इसमें भी तो देखो प्रॉमिस वगैरह में भी तो यही चीज़ हो रही थी ना, प्रॉमिस वगैरह में भी तो कुछ ऐसा खास थोड़ी हो रहा था, पहले जब ये सोल्व होगा तो ये आएगा, ये सोल्व होगा तो ये आएगा, जस्ट इसने await ने इसको रिप्लेस कर दिया, तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, इतना चलता है और ये हो सकता है ना, इसको हम रिजोल्व कर सकते हैं। अब पता है क्या हो सकता है यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये तो कंडीशन ऐसे ही तुम इसको हैंडल करोगे। अब जब हम बड़े बड़े चीज़ें करेंगे तो ये हमारा एपीआई से डेटा आ रहा होगा ना, एपीआई क्या होता है वो भी अच्छे से समझेंगे, तो हम अपनी एपीआई को कैसे ऑप्टिमाइज़ बनाएंगे ना, कैसे उसमें वो ऐसा कम टाइम में तुम ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा डेटा करा सको, वो सारी चीज़ें ऑप्टिमाइजेशन लेवल पे अलग जगह है, ठीक है। ये तो हम तीन तीन सेकंड ले रहे हैं तो वो एक एक सेकंड में काम हो रहा होगा, सही है दोस्त। तो यार देखो इस लेक्चर में बस इतना ही है, ठीक है। मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय। और इसको अच्छे से पढ़ लेना, रिवाइज कर लेना, अगर सर, अ, तुम्हें सर के ऊपर से नहीं उड़वाना, अगर तुम्हें सर के ऊपर से खत्म कराना तो वीडियो को देखो भूल जाओ। लेकिन हाँ अगर तुमने नोट बनाए होंगे ना तो तुम्हारे दो पन्ने मुश्किल से लगे होंगे, सच्ची बता रहा हूँ, लेकिन तुम्हें रिवाइज एकदम हो जाएंगे कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो यार चलो बस इस लेक्चर में इतना ही है, मैं मिलता हूँ तुमसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।